सभी को नमस्कार, एक हुकार। Welcome to Edupath Acharya classes. मैं RAVI ACHARYA आप सभी का वेलकम करता हूं तहे दिल से आज के इस सेशन में। जी हां बिल्कुल, यह अपना पहला जागरण होगा इस Edupath Acharya Classes के ऊपर और आप सभी का जो ये प्यार मिला है उसके लिए दिल से सैल्यूट। तो स्टार्टिंग करते हैं आज के इस जागरण में जो आपकी बढ़ती हुई तैयारी के अंदर एक नींव का पत्थर, जी बिल्कुल, जिसे जिसे बेटा रीढ़ की हड्डी, बैकबोन जिसे कहते हैं, वो बिल्कुल ये काम करेगा। तो जल्दी से आज इस अभियान में शुरुआत करते हैं आज के इस सिस्टम की, जागरण क्लास के सिस्टम की। जी बिल्कुल, कौन से सिस्टम की? जागरण क्लास के सिस्टम की। तो एक बार जल्दी से सभी बच्चे जुड़ जाए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी जुड़ जाए। पहले तो ना फटाफट फटाफट जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आ जाए, फटाफट जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आ जाए। और स्टार्टिंग करते हैं आज के सेशन की हम, ठीक है, आज के सेशन की स्टार्टिंग करते हैं। एक बार सर बात कर लीजिए जल्दी से बेटा। आज का जो अपना टॉपिक होगा, जो टॉपिक होगा अपना Subject verb Agreement। सबसे पहले तो सर क्या ये हमारे सिलेबस में है, तो ये भूल जाए, ये भूल जाए बेटा, क्योंकि दोस्तों इस बात का ध्यान रखना, इस बात का ध्यान रखना, इसी बात का कि आपके Subject verb Agreement हर वैकेंसी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और इतना इंपॉर्टेंट है कि बेटा मैं बता सकता हूं, पिछला जो High Court का पेपर हुआ है LDC का, उसमें इसके क्वेश्चन थे, जो VDO का क्वेश्चन हुआ है उसका इसमें ऑप्शन, इसके क्वेश्चन थे। तो कई सारे, कई सारे ऐसे एग्जामिनेशन से बेटा जो यहां से क्वेश्चन उठाते हैं, क्योंकि ये पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है, ये टॉपिक है बिल्कुल पांच टॉपिक का समावेश है इस Subject verb Agreement में, जिसको हम किसी भी कंडीशन में नहीं छोड़ सकते। हमारी कोशिश रहेगी कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस इस ऑप्शन से अटेम्प्ट करें, क्योंकि आपके डैडी वाले बाबा बिल्कुल आप सभी के कमेंट में ले लूंगा अभी टाइम से पहले ही। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। तो आज के इस जागरण के लिए आपको दो मिनट का टाइम दिया जाता है बेटा। ध्यान रखना इस बात का कि आज इस सेशन के अंदर, आज इस सेशन के अंदर होगी सरकार बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। आज के इस सेशन में एक जबरदस्त परफॉर्म के साथ सभी उमड़ेंगे, सभी आएंगे, इस बात का ध्यान रखना बेटा, इस बात का ध्यान रखना। आज का ये जागरण, और मैं RAVI ACHARYA आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं, वो भी सह परिवार, पूरे के पूरे सह परिवार के साथ। तो बेटा आराम से देखें, अपने घर में जितने भी पढ़ने वाले स्टूडेंट्स उन सबको दिखाएं, क्योंकि आज की क्लास आपके लिए जबरदस्त क्लास होने वाली होगी। बहुत बढ़िया। तो शुभारंभ करते हैं इसी शेयर के साथ। मैं क्लास को शेयर कर देता हूं अपने सेशन में बच्चे, और फिर कंटिन्यू करने की कोशिश करते हैं बेटा ना, कंटिन्यू करने की कोशिश करते हैं। आ जाओ भाई साहब, सभी सभी आ जाओ बेटा, सभी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हो गया साहब, जागरण स्टार्ट हो गया है। 9 पीएम हो गए हैं भाई, 9 पीएम हो गए हैं।
चलिए बच्चे, चलिए, बहुत बढ़िया बात है। तो सेशन की शुरुआत करें। सबसे पहले जितना भी आपका बेसिक है एकदम डिट्टो, अपने यहाँ पर खाना वाना सबने खा लिया होगा क्योंकि बीच में वक्त नहीं मिलेगा बच्चा खाना खाने का, इसलिए जल्दी से जितना जल्दी हो सके फटाफट क्लास को बेटा तूफान की जैसा फैला दो इस। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात। आप पढ़ाने की चिंता ना करें, बस आपकी चिंता होगी क्लास की चिंता, और कोई भी चिंता नहीं होगी। ये बाकी सब कुछ मेरे पे छोड़ दे, इस बात को ध्यान दे बेटा। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात, बिल्कुल शाबाश बेटा। ये जागरण स्टार्ट हो गया है अपना एक नई उमंग के साथ। चलिए जी चलिए, बहुत बढ़िया बात है बेटा, बहुत बढ़िया बात है। करवाना सर जी सेकंड ग्रेड लेवल का ना बेटा, सारे ही लेवल का, जीरो से यहां से स्टार्ट करूंगा क्लास। और बिल्कुल बेटा समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना कहां तक, एंड तक। बिल्कुल आप किसी भी तरह की अगर कोई भी आप तैयारी कर रहे हैं तो बेफिक्र रहे आज। और यहां से मैं आप सभी के कमेंट लेना चाहूंगा। आप बिल्कुल बिल्कुल, वक्त आ गया है आपके कमेंट का, वक्त आ गया है आपके कमेंट का। जल्दी से, बहुत अच्छी बात, फटाफट शेयर कर दे, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी शेयर कर दे बेटा। पानी पी लेते हैं क्योंकि बस इसके बाद मैं जो बोलने लगूंगा बेटा, जल्दी से शेयर कर दे क्योंकि इसके बाद ताबड़तोड़ क्लास होने वाली है। तो चलिए सर, सेशन की शुरुआत होती है आज के इस एपिसोड में, और वो भी भयंकर वाले एपिसोड में। सबसे पहले ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, सबसे पहले बच्चे यहां से देखें, आज का जो अपना टॉपिक होगा, आज का अपना टॉपिक कौन सा है, सब्जेक्ट। क्या लिखा है मैंने, जोर से पढ़े, Subject verb. क्या लिखा है, Subject verb Agreement. क्या लिखा है, Subject verb Agreement बेटा, ठीक है। जो भी मैं बात बोलने के लिए कहूंगा आप जोर से बोलेंगे, कम से कम इतना जोर से बोलेंगे कि आपकी आवाज आप तक आनी चाहिए, तभी मजा है क्लास लेने का। आज के बाद Subject verb Agreement कहीं भी जाने नहीं दूंगा। तो सबसे पहले मेरी बात सुने बच्चे, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में Agreement क्या है, यानी कि सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में क्या समझौता हो रहा है, कौन से समझौता की बात चल रहे हैं बेटा, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में क्या, सब्जेक्ट वर्ब के बीच में क्या समझौता है। तो सबसे पहला समझौता यहां पर है एसएस का, और दूसरा समझौता है यहां पर पीपी का। सर एसएस और पीपी क्या होता है, तो बच्चे ध्यान से देख ले, ध्यान से देख ले, यहां पर एक होता है सिंगुलर, एक होता है सिंगुलर और एक होता है सिंगुलर। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब का यूज किया जाता है। आज की क्लास में नो फालतू की टॉकिंग, सीधा वही पढ़ेंगे जो एग्जाम में छपेगा। क्या, सीधा वही पढ़ेंगे जो एग्जाम में छपेगा, सीधा, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, ठीक है। अब यहां से देखें, सबसे पहले सब्जेक्ट आपका कैसा हो सकता है, सब्जेक्ट आपका सिंगुलर भी हो सकता है और सब्जेक्ट आपका कैसा हो सकता है बच्चे, सब्जेक्ट आपका प्लूरल भी हो सकता है।
दोनों ही टाइप के सब्जेक्ट हो सकते हैं। आप कहे तो सिंगुलर सब्जेक्ट और आप कहें तो प्लूरल सब्जेक्ट। बात समझ में आ गई? आप कहे तो सिंगुलर सब्जेक्ट और आप कहे तो प्लूरल सब्जेक्ट, ठीक है? क्योंकि अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो आपकी वर्ब भी सिंगुलर आएगी, अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो आपकी वर्ब भी प्लूरल आएगी। दोनों चीजें सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सब्जेक्ट हो सिंगुलर और वर्ब दे दो प्लूरल, ये तो बड़ा ही खतरनाक काम हो जाएगा, ठीक है। अब सब्जेक्ट मैं जल्दी से बताना चाहूंगा। जैसे मैंने राम लिखा और राम के बाद मैंने छाया लिखा, राम लिखा और क्या लिखा बेटा, छाया लिखा, और फिर यहां पर मैंने माया लिखा और माया के बाद यहां मैंने Teacher लिखा। तो आप सभी को यह बात तो समझ में आ गई होगी कि यहां पर सर, यहां पर सर एक बात तो समझ में आ चुकी कि कोई भी नाम अगर दुनिया में होता है, क्या बच्चे, कोई भी नाम अगर दुनिया में होता है चुटकू, तो वो हमेशा सिंगुलर ही माना जाता है, चाहे नाम RAVI ACHARYA का हो और चाहे नाम ललिता का हो या गुड्डी का हो, या फिर नाम हो किसका, अंबानी का हो या महेंद्र सिंह धोनी का हो या हो विराट कोहली का, सभी नाम क्या माने जाएंगे, सिंगुलर माने जाएंगे। पहली बात। सर प्लूरल कैसा होगा? मैं Teacher का अगर टीचर्स करता हूं तो ये प्लूरल होता है, डॉक्टर का मैं डॉक्टर्स करता हूं तो ये प्लूरल होता है, ठीक है, डॉक्टर का डॉक्टर्स करता हूं तो ये प्लूरल होता है। और दूसरी बात और मैं आपको बताना चाहूं, दूसरी बात और मैं आपको बताना चाहूं तो ही क्या होता है बेटा, जो राम होता है, राम एक लड़का है और लड़के के लिए मैं किसका यूज कर सकता हूं, राम के लिए मैं ही का यूज कर सकता हूं, कोई भी आपत्ति नहीं है। वैसे ही यहां पर मैंने लिखा है सी और यहां पर मैंने लिखा मोनिका, मोनिका अगर मैंने यहां पे लिखा तो इसका मतलब मोनिका को मैं सी लिख सकता हूं, लड़की के लिए मैं सी का यूज कर सकता हूं और लड़के के लिए मुझे किसका यूज करना होगा, उसके मैं कमेंट पढ़ूंगा बाद में, मैं कमेंट पढ़ूंगा बाद में, अभी बिल्कुल मेरे से किसी भी तरह की कोई बात नहीं करेगा, चुपचाप से पढ़ने पे ध्यान दो, वरना अभी घर फोन करता हूं तुम्हारे बच्चे बच्चे भाई साहब बड़े शरारती हो गए, क्या बड़े शरारती हो गए। जी हाँ ठीक है बच्चे, तो कंटिन्यू हो यहाँ का मामला, यहां से आ जाइए, फिर यहां से आ जाइए, ठीक है। इसके बाद यहां से देखिए, सबसे पहले वी का मतलब होता है हम, और ये हमेशा क्या माना जाता है बच्चे, ये हमेशा प्लूरल माना जाता है। इसके बाद होता है दे, और दे का मतलब होता है वे, वे का मतलब होता है कातिया के आदमी आ गए भाई साहब, चिंता मत कर एस एम एस सिद्ध, आज कुछ अलग ही देखने को मिलेगा। आत्मा की संतुष्टि नहीं कर दिया तो RAVI ACHARYA नाम नहीं है, ना घबराए बेटा, नाम घबराए नहीं, बिल्कुल मत घबराओ आप, सब कुछ ठीक कर दूंगा मैं। देखा क्या हो गया बच्चे, वे हो गया। इसके बाद यहां से देखें, यहां से एक चीज और देखना, यहां पर यू हमेशा क्या माना जाएगा, प्लूरल माना जाएगा। यू हमेशा क्या माना जाएगा, प्लूरल माना जाएगा, ठीक है। इतनी सी बात तो आपके समझ में आ गई होगी। और अब मैं बात करता हूं इंपॉर्टेंट बात आपके लिए किसकी, आई की। इस आई को क्या माना जाता है, इस आई को क्या माना जाता है, कमेंट नहीं पढ़ू मैं, मैं कमेंट पढ़ूंगा बेटा सो होने के बाद में। क्या, सो होने के बाद में आई को आप आई को आप हमेशा क्या मानेंगे बच्चे? आई को प्लूरल मानेंगे। चुटकू, छोटे बात समझ में आई? आई को हमने क्या माना? प्लूरल मान लिया, ठीक है। Always time I plural treat किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर कभी बात आए कि सर एक बात बताओ, एक बात बताओ कि अगर इज एम आर में से लगाना हो तो फिर आई के साथ एम लगेगा बच्चे, आई के साथ एम लगेगा। और अगर वोज वर में से लगाना हो, वोज वर में से लगाना हो तो इस बात का भी ध्यान रखना है, आपका आंसर क्या होगा? वोज होगा। तो आई के लिए तीनों कंडीशन आपको याद रखनी पड़ेगी। हर हर भर्ती के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मुझसे यह ना पूछे कि सर किसके लिए है, आपका सिलेबस में चाहे हो या नहीं हो, एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलेगा। क्या एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलेगा। और आज अगर जो 200 क्रॉस पार नहीं हुई ना तो फिर भाई साहब फिर मामला गड़बड़ कर देना। कल की क्लासेस में मैं करना शुरू कर दूंगा, ठीक है। अब यहां से देखिए तो वॉज और क्या हो गया यहां पर? वर हो गया बच्चे। वॉज और क्या हो गया? वर हो गया। Do you give offline classes? Anu Sharma ji नहीं है नीड किसी भी ऑफलाइन की यार, नहीं है नीड। मैं कह रहा हूं ना, ट्रस्ट मी, ट्रस्ट कीजिए आप, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं कह रहा हूं। पिछला रिकॉर्ड कह रहा है, High Court के अंदर चाहे कहीं पे भी पढ़ाया हो लेकिन सिलेक्शन काफी हुए हैं, है ना। तो चलिए अब सेशन की शुरुआत करते हैं यहां पर। क्या अब सेशन की शुरुआत करते हैं यहां पर एक दबंग तरीके से के साथ। अब यहां पर देखिए बेटा, ये जो वर्ब होता है ना चुटकू, ये वर्ब भी आपकी सिंगुलर हो सकती है और वर्ब आपकी प्लूरल भी हो सकती है। सर ऐसा कैसे? ऐसा ही होता है। यहां पर आ जाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कैमरा की पोजीशन सेट करो। ऐसा कहा है, क्या हो रहा है बच्चा? ऐसे एक चेक कर लेते हैं अभी, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, फ्लो ना तोड़े बेटा ना, फ्लो ना तोड़े, बिल्कुल बिल्कुल। कैमरा बिल्कुल ठीक है, कोई समस्या वाली बात नहीं है, कोई भी समस्या वाली बात मेरे ख्याल से नहीं लग रही मुझे यहाँ पर। लो बिल्कुल अब ठीक है, कोई भी आपत्ति वाली बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। मस्त पढ़ने में ध्यान दे, कैमरा देखे ही नहीं है ना, जो मैं लिख रहा हूं उस पर ध्यान दे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, सबसे अच्छी चीज यही रहेगी बच्चे। और यहां पर चलिए बेहतरीन हो गया। अब कोई भी आपत्ति आपको शायद नहीं नजर आएगी और नहीं दिखेगी। अब बिल्कुल कोई भी किसी भी तरीके का व्यवधान नहीं होना चाहिए CLASS में, ठीक है। अब यहां से देखिए, जैसे हो गया प्ले, और प्ले के बाद लिखा मैंने गो, गो के बाद लिखा मैंने स्पीक, और स्पीक के बाद लिखा मैंने टेल, टेल के बाद लिखा मैंने से। ये सारी की सारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, सारी की सारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हुई। और याद रखना है कि वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म होती है वो हमेशा ही कैसी होती है बच्चे? वो हमेशा ही प्लूरल होती है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा याद रखना है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा ही क्या होती है? हमेशा ही प्लूरल होती है। पहली बात तो ये तुम्हें ध्यान रखना है। दूसरी बात एक और ध्यान रखना है, अगर, अगर किसी भी वर्ब में, किसी भी वर्ब में अगर मैं एस लगाऊंगा, ई एस लगाऊंगा या I S लगाऊंगा तो वो वर्ब क्या बन जाएगी? वो वर्ब सिंगुलर बन जाएगी। क्या बन जाएगी? सिंगुलर बन जाएगी। क्या लगाने के बाद? एस लगाने के बाद, ई एस लगाने के बाद, I S लगाने के बाद। इसका मतलब तो ये हुआ, कहो तो बताऊं, इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं प्लेज करता हूं तो ये सिंगुलर हो जाएगा, अगर मैं गोज करता हूं तो ये सिंगुलर होगा, अगर मैं स्पीक्स करता हूं तो ये भी सिंगुलर होगा, अगर मैं टेल्स करता हूं तो ये भी सिंगुलर होगा, अगर मैं सेज करता हूं तो ये भी सिंगुलर होगा। ऐसा क्यों हुआ? किसी भी वर्ब में एस ई एस और आई ई एस लगाकर, क्या किसी भी वर्ब में एस ई एस और आई ई एस लगाकर मैं उस वर्ब को सिंगुलर बना सकता हूं। क्या बना सकता हूं? सिंगुलर बना सकता हूं। ये एक छोटी मोटी सी बातें हैं जो पूरी हो चुकी है। एस कहां लगेगा, ई एस कहां लगेगा, आई एस कहां लगेगा, तो इस बात की चर्चा कर लेते हैं बेटा ना, इस बात की चर्चा कर लेते हैं। यदि किसी भी वर्ब के एंड में, क्या लिखा मैंने, यदि, यदि किसी भी वर्ब के एंड में डबल एस I, C H I, S H I, X I, O I, Z I, तो क्या लगेगा? ई एस लगेगा। ठीक है, अगर किसी भी वर्ब के एंड में क्या क्या नजर आए बेटा, किसी भी वर्ब के एंड में double S, C H, S H, X, O और जेड आए तो क्या लगाना है हमें? ई एस। और मान लो नहीं आए, अदरवाइज, अदरवाइज का मतलब ये नहीं आए, अदरवाइज यानी अन्यथा, अन्यथा क्या लगाओगे? ऐसी लगाओगे, अन्यथा क्या लगाओगे? ऐसी लगाओगे। अब जल्दी से सौ का तूफान फटाफट से शुरू कर दे बच्चे। अब यहां से देखिए, अब यहां से देखिए, जैसे मैंने लिखा S E A R C H, अब मैं कहूं कि ये वर्ब सिंगुलर है या प्लूरल है, तो इस वक्त तो ये प्लूरल है, इस वक्त तो ये क्या है बच्चे, प्लूरल है, लेकिन इसमें मैं, मैं ई एस जोड़ दूंगा। आपसे कही सर आपने एस क्यों नहीं लगाया? भाई साहब इसके लास्ट में सी एच आ रहा है, ध्यान रखना इस बात का, और सी एच इनमें है। अगर किसी भी वर्ब के, अगर किसी भी वर्ब के एंड में, अगर किसी भी वर्ब के एंड में डबल एस हो, जोर से बोलो, जोर से बोलो, अगर डबल एस हो, सी एच हो, एस एच हो, एक्स हो, ओ हो, जेड हो, तो क्या लगाएंगे हम? ई एस लगाएंगे। ठीक है, क्या लगाएंगे? ई एस लगाएंगे। तो यहां पर जो मेरा वर्ड निकल के आएगा वो वर्ड मेरा क्या होगा? सर्चेज होगा। और सर्चेज क्या होता है? सर्चेज एक सिंगुलर होता है। क्या होता है? सिंगुलर होता है। ये बात समझ में आ गई होगी। फिर मैंने यहां पर गो लिखा तो गो में मैं क्या लगाऊंगा? ई एस लगाऊंगा। क्यों? क्योंकि लास्ट में क्या आ रहा है? ओ आ रहा है। क्योंकि लास्ट में क्या आ रहा है बच्चे? ओ आ रहा है, इसीलिए, इसीलिए ये क्या हो जाएगा बच्चे? गोज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गोज, क्योंकि यहां पर ओ आ रहा है। और वो बच्चे कहाँ गए कि सर आज तो ढाई सौ लाइव होंगे, वो कहाँ गए? मुझे उनसे मिलना है सबसे पहले तो ना, उनसे मिलना है। अभी रुक जाओ, अभी ऑनलाइन झापट पड़ेगी एकदम सबके। तो डू लिखा हुआ है और डू के साथ क्या लगा दिया मैंने? ई एस लगा दिया। तो यहां पर वर्ड क्या बन जाएगा अपना? डज बन जाएगा। क्या बन जाएगा? डज। फिर यहां पर देखो, अगर मैं यहां पे राइट लिखता हूं, क्या अगर मैं यहां पर राइट लिखता हूं तो इसमें क्या लगेगा? एस लगेगा। और मेरा वर्ड क्या बनेगा? मेरा वर्ड बनेगा राइट्स। क्या बनेगा बच्चे? राइट्स मेरा वर्ड बनेगा यहां पर। अब सर इसमें तो आपने एस ही लगाया है, तो बच्चे इसके लास्ट में ई आया है। अगर लास्ट में डबल एस होता, लास्ट में सी एच होता, लास्ट में एस एच होता, लास्ट में एक्स होता, लास्ट में ओ होता, लास्ट में जेड होता, तो फिर मैं क्या लगाता? ई एस लगाता। लेकिन नहीं है तो फिर मैं यही लगाऊंगा। जैसे यहां पर मैंने कहा स्पीक, अब स्पीक में भी क्या लगाऊंगा? केवल एस ही लगाऊंगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि लास्ट में के आ रहा है, तो इसीलिए क्या लगेगा इसमें? एस ही लगेगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बेहतरीन बेहतरीन, मजा आ गया कतई जहर।
इसके बाद अब बात करते हैं, अब बात करते हैं सर, सर आई एस कहाँ लगता है? अगर किसी भी वर्ब के एंड में वाई हो, वाई हो, ठीक है, किसी भी वर्ब के, इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेना, अगर किसी भी वर्ब के एंड में क्या हो, किसी भी वर्ब के एंड में वाई हो और वाई से पहले कंसोनेंट हो, वाई हो और वाई से पहले कंसोनेंट हो, तो उस वाई को हटाकर क्या लगाते हैं, आई एस लगाते हैं। लेकिन अगर कोई भी वर्ब हो और उस वर्ब के लास्ट में वाई हो और वाई से पहले कोई वावल हो, तो उस कंडीशन में केवल मात्र एस ही लगता है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देके इस बात को समझाने की कोशिश करूंगा कि यहां पर मैंने अगर P L A Y play लिखा तो यहां पर मुझे एस ही लगाना पड़ेगा। आप कहोगे कि सर ऐसा क्यों, इसके तो लास्ट में वाई ही तो आया है। तो बच्चे वाई से पहले देख क्या आया है, वाई से पहले आया है ए, और ए क्या है, एक वावल, और अगर वाई से पहले वावल होता है तो केवल एस ही लगता है, इसीलिए यहां पर क्या होगा, प्लेज होगा। लेकिन साथ ही साथ यहां पर एक चीज और देख ले, सी आर वाई क्राई लिखा हुआ है, अगर यहां पर क्राई लिखा हुआ है, है ना जी बिल्कुल, अरे सारे क्वेश्चन यही करवा दूंगा अपने हाथों से लिख के, घबराते काई को हो तुम। यहां से देखो आज अगर वाई लिखा हुआ है तो वाई में क्या करूंगा बेटा, क्राई में क्या करूंगा, यहां से ये वाई लिखा हुआ है, वाई से पहले आर है तो आई एस लगेगा, और यहां पर सी आर होगा, ये वाई हट जाएगा और आई एस बन जाएगा। ये बात समझ में आ गई। अब इसका बताओ कि फ्लाई का क्या होगा, जल्दी से एक बार बता दे कि फ्लाई का क्या होगा। जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर आना चाहिए, क्योंकि पांच क्लासेस का मैटर आज उसके 30% टाइम में होना चाहिए। सीधी सीधी पॉइंट से बात होगी बेटा, और आपके कमेंट पढ़ूंगा मैं 100 के ऊपर, इस बात का ध्यान रखना, 100 के ऊपर आपके कमेंट पढ़ लूंगा, फटाफट फटाफट से बीच में टाइम दे दूंगा। तो फ्लाई का क्या होगा, F L I E S होगा। क्या होगा, F L I E S होगा। समझ में आ गई क्यों हुआ? बिल्कुल बिल्कुल बेटा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा, उम्दा प्रदर्शन, बेहतरीन। अब देखिए यहां से, अब देखिए यहां से बीच में खूब शेर शायरी हो जाएगी, चिंता ना करें, रात अपनी है, ठीक है, रात अपनी है बच्चे, आज रात अपनी है। अब यहां से देखिए, मैं आपको एक सिंपल सी चीज बताने की कोशिश करूंगा, और यहां पर मैंने एक बात लिखी, मैंने यहां पर एक वर्ड लिखा जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था सनी। क्या लिखा मैंने, सनी। मैंने लिखा बेटा Sunny, Sunny is a, Sunny is a player. क्या लिखा बच्चे, सनी इज अ प्लेयर। अब यहां पर बेसिक से, बेसिक से पूरा यहां तक जाना है, बिल्कुल टॉप पे, क्या, बिल्कुल टॉप पे। तो सनी यहां पर एक था, इसीलिए यहां पर क्या आया, इज आया। यहां पर क्या आया बच्चे, इज आया, ठीक है। फिर यहां पर मैंने एक वर्ड लिखा और लिखा, और मैंने लिखा Salman, Salman is a, Salman is a player. अब इस कंडीशन में आपको एक चीज देखनी होगी कि यहां पर भी सलमान भाई साहब अकेले थे और इसके साथ क्या आया, इज आया। जब एक ही पर्सन है तो इज का ही तो आंसर करेक्ट होगा। 100 पे आपके कमेंट पढ़ूंगा, उससे पहले आपके कमेंट नहीं पढ़ूंगा, ठीक है बेटा। बहुत अच्छी बात, आज पूरा दम लगाना है जितना आप में है, आपके जितने ग्रुप है वहां शेयर करना है, क्योंकि आज बेटा RAVI ACHARYA सर का जागरण है, इस बात का ध्यान रखना। नया नया प्लेटफॉर्म जरूर है पर बेटा हम बिल्कुल पुराने हैं, हम बिल्कुल पुराने हैं। हमारे अंदर आज भी वो हिम्मत है, वो ताकत है कि जो बिल्कुल चैनल डेड है उसको भी उठा सकते हैं। और डेड चैनल को ही उठाया हमने कई बार। सुन रहे होंगे, समझ रहे होंगे कौन सा डेड चैनल है। ठीक है बच्चा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। अब यहां से देखिए सलमान के साथ क्या आ गया बच्चे, सलमान के साथ इज आ गया, आ गया इज यहां पर। अब मेरी बात सुनो, यहां पर अगर मैं ऐसे कर दूं, कैसे कर दूं, इस सनी भाई को, इस सनी भाई को और एंड से जोड़ दूं, किससे जोड़ दूं, सलमान को जोड़ दूं, किससे, इससे। अब आपको एक बात बताना है कि यहां से इज आएगा, यहां इज आएगा या आर आएगा और फिर ए आएगा या नहीं आएगा, और यहां आपको बताना है कि प्लेयर आएगा या फिर आपका प्लेयर्स आएगा। जल्दी से फटाफट से आंसर दे दो बेटा। बेसिक से आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी। इस टॉपिक को दोबारा जिंदगी में नहीं पढ़ाना, इस टॉपिक को दोबारा न तो मुझे पढ़ाना है और नहीं दोबारा तुम्हें पढ़ना है, क्योंकि आज ही ऐसा ऐसा बेस तैयार करके दूंगा ना जो क्वेश्चन देखते ही पहले आंसर आ जाएंगे बेटा। और इसी की सीरीज भी मैं करवाऊंगा, घबराओ मत। तो यहां से सीधा आंसर आ गया होगा, सब बच्चों ने समझ गए, समझ गए सब बच्चों ने क्या? अरे सब बच्चे इस बात को समझ गए कि सर सनी एक हो गया और यहां से सलमान एक हो गया, और एक एक कितने हो गए, दो, और सिंगुलर का मतलब होता है एक, और एक से ज्यादा कितने भी हो होता है क्या, प्लूरल। तो यहां से आंसर क्या हो गया, आर, और यहां इज गलत हो गया। इज ए नहीं आएगा, ए क्यों नहीं आएगा, आर्टिकल की बात है, इसी में बता के जाऊंगा। आर्टिकल की पूरी इंग्लिश की सारे टॉपिक आज ही कराऊंगा और Subject verb Agreement में ही सारे टॉपिक करा के छोड़ूंगा, ध्यान रखना इस बात का। यह टॉपिक एरा घेरा नहीं है बेटा, बिल्कुल ध्यान रखना इस बात का। पूरा सब कुछ इसमें करवाना है आज, पूरा सब कुछ इसमें करवाना है आज। ए नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि ए तब आता है जब एक ही होता है। तो यहां पर प्लेयर की बात नहीं चल रही बच्चे, यहां प्लेयर की बात नहीं चल रही, बात चल रही है प्लेयर्स की। और जब बात प्लेयर्स की चलती है ना तो फिर आप ए कैसे लगा दोगे, क्योंकि ए तो केवल एक में ही आता है। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि सर ए नहीं आएगा, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि सर ए नहीं आएगा इसमें। बात समझ में आ गई यहां पर। फिर यहां से देखिए, फिर मैंने यहां से एक सेंटेंस और लिखा, मैंने यहां पे लिखा Meera, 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 Meera and, Meera and Priya. अब देखना यहां से बेटा, मैंने लिखा लव और लिखा मैंने लव्स, लव्स कृष्णा। क्या लिखा मैंने, कृष्णा। अब मुझे बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। एक जबरदस्त सेशन के साथ आंसर होना चाहिए, किसी भी तरह की बेतुकी नहीं होनी चाहिए। यहां पर बताओ बेटा, मीरा एंड प्रिया, लव या लव्स, जल्दी से बताओ राइट आंसर क्या होगा। आपके आंसर आने में कमी नहीं होनी चाहिए, किसी भी कंडीशन में आपके आंसर आने में देरी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपके आंसर की देरी आ गई तो फिर मेरा मामला गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए आप जल्दी जल्दी से जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर देने की कोशिश करें, और कोई ज्यादा खास बात नहीं है।
चलिए बहुत बढ़िया, लव आंसर आया है यहाँ पर, बच्चों ने लव आंसर दिया है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल बिल्कुल, शाबाश बेटा, बेहतरीन बात है, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, किसी भी कंडीशन की कोई भी टेंशन ना ले, बेहतरीन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, उम्दा प्रदर्शन, मजा आ गया भाई, मजा आ गया। तो यहां से आपका आंसर क्या हो गया, समझ गया आंसर क्या हो गया, बहुत अच्छी बात है। तो यहां लव आंसर हो गया, और लव, और देखो यहां से एस किसमें लग रहा है, इसमें, तो ये सिंगुलर है, नहीं लग रहा तो ये प्लूरल है। यहां पर दो है, मीरा है और प्रिया है, और किससे मोहब्बत, किससे प्यार, किससे प्रेम करते हैं, कृष्णा से प्रेम करते हैं। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा, लव आंसर राइट हुआ। अब यहां से सीधी बात यहां पर देखें, सीधी बात यहां पर देखें, अब, अब आएगा मजा। अगर मैं यहां पर यह चीज लिख दूं, मान लीजिए मेरी इच्छा हो गई कि मैं दो नाम नहीं लिखूं, तो हो सकता है ना कि दोनों नाम कोई ना कोई काम करते हो, और उनके अगर काम करता है तो एग्जामिनर बहुत दिमाग लगाता है। एग्जामिनर राम रवि नहीं लिखेगा, एग्जामिनर रवि नहीं लिखेगा। यहां पर लिखा है रवि, और रवि का एक और भाई है एंड, जिसका नाम है मनीष। क्या नाम है बच्चे, मनीष नाम है, Ravi and Manish, Ravi and Manish, ठीक है। अब यहां पर मैंने लिखा, यहां पे लिखा मैंने are, are doctors, are doctors, ये बात तो बिल्कुल सही है, ये बात तो क्या हुआ, बिल्कुल सही हुआ ना बेटा, बिल्कुल सही हुआ, क्योंकि आर ही आएगा और दोनों ही डॉक्टर है तो फिर डॉक्टर्स ही आएगा। पर मान लीजिए अब मैं ऐसे लिख दूं, क्या लिखा मैंने, Teacher, क्या लिखा बच्चा, Teacher एंड डॉक्टर, क्या लिखा, Teacher एंड डॉक्टर, और फिर मैंने यहां पे लिखा हैज, और यहां पे लिखा मैंने have, have, have attended, attended. अब बताइए यहां से हेज आएगा या हैव आएगा, जल्दी से चपेट दो इसका आंसर फटाफट फटाफट, टाइम नहीं लगना चाहिए। हेज आएगा या हैव आएगा। तो एग्जामिनर आपको कई बार क्या देगा, कई बार आपको नाम देगा, तो कई बार उनकी पोस्ट देगा। तो यहां अगर मैं आपसे बात करना चाहूं, यहां अगर मैं आपसे बात करना चाहूं तो राइट आंसर Teacher और डॉक्टर, इसके साथ क्या होगा, हैव आंसर होगा। क्या आंसर होगा बेटा यहां पर, हैव आंसर होगा। बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। अब देखिए यहां पर अब आता है मजा। अब ये मजा आता है कि मान लीजिए मैं यहां पर ऐसे लिख दूं, कैसे लिखा मैंने, द Teacher, क्या लिखा बच्चे, the teacher and, the teacher and doctor, क्या लिखा, द Teacher एंड डॉक्टर, और फिर लिखा मैंने हैज, हैज और हैव, और फिर लिखा मैंने अटेंडेड। बेटा एक भी रूल नहीं बताऊंगा, एक भी रूल नहीं बताऊंगा, और ऐसे ही प्रैक्टिकल पढ़ाऊंगा, पूरी चीजें प्रैक्टिकल पढ़ाऊंगा। यहां से देखिए, अब यहां से सबसे बेस्ट चीज क्या होगी, यही सबसे बेस्ट चीज होगी कि हैज आएगा या हैव आएगा। ऊपर का आंसर जरूर देखें, ऊपर आंसर दिया हुआ है हैव, और नीचे आंसर दे दे कि क्या होगा। अब नीचे का फटाफट फटाफट जल्दी से आंसर दे, आप लोगों के कमेंट मुझे नजर नहीं आ रहे, एक बार मैं यहां से आपके कमेंट ले लेता हूं पहले, फिर कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि आपके आंसर्स का मुझे पता भी तो चलना चाहिए ना, मुझे पता भी तो चलना चाहिए, क्योंकि मुझे पता नहीं चलेगा तो कैसे काम चलेगा, मुझे पता ही नहीं चलेगा तो काम कैसे चलेगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा, शाबाश।
बेहतरीन बेहतरीन, मजा आ गया बेटा। वीडियो स्पेशल क्लास है, कोई भी कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, एकदम सटीक क्लास है बच्चा, एकदम सटीक क्लास है, परवाह करने की कोई भी नीड नहीं है और क्लास चलेगी बढ़िया तरीके से। शाबाश बेटा। अभी किसी के साथ ही आप सभी के कमेंट पढ़ने का वक्त आ चुका है। बिल्कुल रवि सर की लाडो welcome, Mahesh Chand has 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 answer यहां से आया है मेरे पास, सुशांत, महेश चांद, रजनी मोटिवेशन, राजेंद्र, महेश, दिवेश, कांता, पूनम, गिरिराज, प्रवीण, सपना, रजनी, आप सभी का तहे दिल से मैं RAVI ACHARYA स्वागत करता हूं RAVI ACHARYA के इस छोटे से प्लेटफॉर्म के ऊपर जो सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है, जिसका नाम है Edupath Acharya Classes, और जो आचार्य है आचार्य इक्वल टू RAVI ACHARYA। तो चलते हैं सर यहां पे सफत सफलता की, बिल्कुल Edupath Acharya Classes शपथ सफलता की। तो इसी के सेशन के साथ यहां पर हेज आंसर करेक्ट हुआ, हेज नहीं पूछा गया सर ऐसा क्यों, सर पूछा गया ऐसा क्यों, इसमें तो हेव लगाया, इसमें हेज क्यों? तो बेटा इसमें शांति से रखना, शांति से रखना। यहां पर यह प्रॉब्लम हो गई कि यहां पर आर्टिकल तो आया लेकिन आर्टिकल एक ही है, और जब एक ही आर्टिकल होता है तो एक आर्टिकल इसलिए आता है, किस लिए आता है? क्योंकि आपको यह बता सके कि ये जो Teacher है ना ये डॉक्टर भी है, और जो डॉक्टर है ना वो Teacher भी है। आदमी एक ही है लेकिन भाई साहब पोस्ट दो है। क्योंकि कई बार आपने देखा होगा, कई बार आपने ये चीज देखी होगी, कैसी चीज देखी होगी, कई बार आपने ये चीज भी देखी होगी कि बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया, पूरे जोश के साथ है, चिंता करने की कोई बात नहीं है। कौन सी चीज देखी होगी आपने? आपने कई बार एक चीज देखी होगी, कौन सी चीज देखी कि जब भी एक आर्टिकल होता है तो एक ही आदमी को डिनोट करता है, एक ही आदमी को डिनोट करता है, इस बात को ध्यान दें। जी हाँ बिल्कुल, एक ही इंसान को डिनोट करता है जब भी कितने लोग होते हैं, जब भी आर्टिकल एक होता है। तो यहां से, यहां से देखिए बच्चे, अब यहां से, यहां से नेक्स्ट सेशन की तरफ बढ़ेंगे और लिखा हुआ है द Teacher, क्या लिखा हुआ है? The teacher and the teacher and the doctor, the teacher and the doctor. अब इसमें क्या हुआ, अब इसमें अगर हेज या हेव के हिसाब से आंसर लगाना पड़े, हेज या हेव के हिसाब से अगर आंसर लगाना पड़े तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एक बार जल्दी से बताएं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एक बार जल्दी से बताएं। मौ-, बिल्कुल बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जल्दी से बता दे बेटा, जल्दी से। 200 पार क्लास होगी आज। द ये लिखा हुआ है और द ये लिखा हुआ है। कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि स्कूल का जो प्रिंसिपल होता है वो पढ़ाता भी है तो वो Teacher भी होता है। कई बार आपने ऐसा देखा होगा, कैसा, कई बार आपने ऐसा देखा होगा जो डायरेक्टर होता है वो डायरेक्टर पढ़ाने का भी क्या करता है, काम करता है बेटा। बहुत अच्छी बात, बेहतरीन उम्दा प्रदर्शन, शानदार शानदार, ब-, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बेटा ना, बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया कतई जहर। और आपके लिए इस बात का ध्यान रखना है बेटा, VDO का सेपरेट बैच, राजस्थान LDC का सेपरेट बैच दोस्तों, रीट का सेपरेट बैच है और साथ ही साथ ग्रेड सेकंड का सेपरेट बैच है। पूरा का पूरा कोर्स बिल्कुल क्या है, फ्री है, बिल्कुल क्या है, फ्री कोर्स से किसी को भी किसी भी तरह की कंडीशन परवाह करने की जरूरत नहीं है। Complete PDF, complete content Ravi Acharya के होते हुए आपको सब कुछ फ्री में मिलेगा। इस बात को ध्यान रखना, इस राजस्थान को नहीं पूरे भारत को इंग्लिश सिखाने का दम है और कुछ ही नहीं है, इससे बदले में कुछ नहीं चाहिए बेटा। यहां से देखो, यहां से देखो, अब बात करते हैं द आर्टिकल की, और यहां पर दो आर्टिकल आ गए, इसका मतलब कितने लोग हैं? दो लोग हैं छोटू। कितने लोग हैं चुटकू? दो लोग। इसका मतलब अब आंसर क्या होगा? अब इसका राइट आंसर होगा, अब इसका राइट आंसर क्या होगा चिट्टू? इसका राइट आंसर हो गया हैव, क्योंकि यहां पर दो आर्टिकल आए हैं, क्योंकि यहां पर इसका पर्सनल आर्टिकल है और इसका पर्सनल आर्टिकल है। समझ में क्या आई? समझ में इतनी सी बात आ गई कि जब भी, जब भी एक आर्टिकल एक आदमी को बताएगा, दो आर्टिकल दो लोगों को बताएंगे। अगर एक ही आर्टिकल है तो सिंगुलर वर्ब होगी और दो आर्टिकल है तो फिर प्लूरल वर्ब होगी। बात आ गई समझ में? यहां से बात समझ में आ गई। जल्दी से थंब के निशान आने दे यार, थंब के निशान से ऐसे पता लगता है कि बिल्कुल कंप्लीट मामला चल रहा है, बिल्कुल कंप्लीट मामला चल रहा है। ठीक है, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। अगर मैं यहां से ये लिख देता, कैसे लिख देता? जैसे अ पोइट, मैंने लिखा a poet and, a poet and a teacher, a poet and a teacher, teacher, फिर लिखा मैंने राइट और फिर लिखा मैंने राइट्स। क्वेश्चन की सीरीज में पढ़ा रहा हूं बेटा, ध्यान रखना इस बात का। Write and writes a, a lesson, a lesson, ठीक है। अब बताओ मुझे यहां पर, अब इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट के साथ राइट आंसर क्या होगा बच्चे? इसका फटाफट से आंसर दे दे। यहां पर भी आर्टिकल क्या आया है? यहां पर भी आर्टिकल ए आया है और यहां पर भी आर्टिकल ए आया है। इस बात को निश्चित रूप से ध्यान दे, दोनों ही तरफ आर्टिकल क्या आया है बच्चा? ए आर्टिकल आया है। इसका मतलब दो आर्टिकल है तो दो लोगों की बात चल रही है, और अगर दो लोगों की बात चल रही है तो आंसर फिर क्या होगा? आंसर क्या होगा बेटा? आंसर राइट या rights, which one will be correct for the question? Right answer will be right. We have to use plural verb in this sentence because our subject is plural. There are two subjects with a separate article. First is that a poet and second is that a teacher. There are two persons different, different and separate persons are here. So we have to use right in this question. इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा बेटा? राइट यहां पर ताबड़तोड़ आंसर होगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो फिर मैं बात करूंगा आपसे पजेसिव की। किसकी बात करूंगा बेटा? पजेसिव की। पजेसिव क्या होता है? पजेसिव का मतलब होता है अधिकार। क्या होता है बच्चे? अधिकार। पजेसिव का मतलब होता है अधिकार बताने वाले शब्द, और अधिकार बताने वाले शब्द इधर आ जाओ जल्दी से, यहां पर एक वर्ड देख लो। मैंने यहां पर एक लिखा, मैंने लिखा my father, my father and my father and friend. यहां पे लिखा मैंने माय फादर एंड फ्रेंड, और फिर लिखा मैंने सपोर्ट, और फिर लिखा मैंने सपोर्ट्स। अब मुझे यहां बताए इसका राइट आंसर क्या होगा?
जल्दी से बता दे, सपोर्ट आएगा या सपोर्ट्स आएगा? बिल्कुल बिल्कुल कंटिन्यू है, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल कंटिन्यू है। यहां पर my father and my friend, no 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 no, there is no my. यहां पर फिर मैंने एक सेकंड लिखा my father, ध्यान से देखना बेटा, तुलना कंपैरिजन के हिसाब से पढ़ाऊंगा यहां से, और बिना किसी, बिना किसी रूल के। रूल तो चलेंगे नहीं बेटा CLASS में, इस बात का ध्यान रखना। रूल वूल कुछ नहीं होता, सीधा लॉजिक होता है। रूल का मतलब होता है कि स्टूडेंट्स की क्वेरीज को बंद कर दी जाए, स्टूडेंट्स कुछ पूछ ना सके, स्टूडेंट जहां पर भी प्रॉब्लम करे बोल दो स्टूडेंट्स को भाई साहब ये रूल है, हम क्या करें। रूल नहीं होता सर, सर की CLASS में, इस बात को निश्चित रूप से ध्यान दे दे। तो पहले का आंसर क्या हुआ, यहां पर वही चीज, एक आर्टिकल यानी एक आदमी और दो आर्टिकल यानी दो आदमी। बिल्कुल बेटा ध्यान से देखे, ध्यान से देखे, नजर हटी दुर्घटना घटी नुक्ति पूड़ी बटी, इसलिए नजर नहीं हटाना है, नजर बिल्कुल भी नहीं हटाना है चांदवो, इस बात का ध्यान रखना है, ध्यान रखना है काजू कतलियो, बिल्कुल बिल्कुल रसगुल्लो, बिल्कुल गुलाब जामुन वो, आ जाओ इधर जल्दी से आ जाओ। तो यहां पर देखो, यहां पर देखे माई यहां पे लिखा हुआ है, माई यहां पर लिखा हुआ है, जब माई यहां है, माई यहां है, यहां पर दो पजेसिव यूज हुए हैं, और जब भी दो पजेसिव यूज होते हैं तो फिर वो आप दोनों अलग-अलग इंसान होते हैं। My father and friend यानी मेरे पापा जो मेरे दोस्त की जैसे हैं, यहां पर दोनों एक ही इंसान हैं। सर आपको कैसे पता चला, कैसे आपको इस बात का पता चला कि दोनों एक ही है? भाई साहब ऐसे पता चला, मैं बताऊं, क्योंकि ये माई इसके साथ ही आ रहा है, इसके साथ तो माई आया ही नहीं, अगर ये अलग होता तो माई आता। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जब भी एक ही पर्सन होता है तो पजेसिव एक ही यूज होता है। यहां पर एक ही है इसलिए ये पजेसिव, और यहां पर दोनों आए हैं तो यहां पर तो आंसर क्या हो जाएगा, यहां पर आंसर सपोर्ट होगा और यहां पर आंसर सपोर्ट्स होगा। पहले में तो सिंगुलर आया और दूसरे में प्लूरल आया। आया कि नहीं आया? जल्दी से जल्दी से बेटा, बहुत बढ़िया। दो आर्टिकल दो चीजों को रिप्रेजेंट करता है और एक आर्टिकल एक ही चीज को रिप्रेजेंट करता है। इस बात को आप निश्चित रूप से ध्यान दे लें, ध्यान दे लें इस बात को निश्चित रूप से, कोई भी परवाह करने की जरूरत नहीं है, कोई भी परवाह करने की जरूरत नहीं है किसी भी कंडीशन में, किसी भी कंडीशन में परवाह करने की आपको जरूरत नहीं होनी चाहिए। हंड्रेड परसेंट सफलता का राज। सीधा आ जाओ बेटा, यहां से देखिए। अब बात करता हूं मैं आगे, अब मैं आपकी बात करवाता हूं किससे, मैं आपकी बात करता हूं ईच और एवरी से। इसको ध्यान से देखे बेटा, ध्यान से देखे, ध्यान से देखे। ईच और एवरी, ईच और एवरी को कितना ही खींच रहेंगे नीच के नीच। शाबाश बच्चे, इसके, इसके साथ बड़ा लॉजिक है, बड़ा कमाल का लॉजिक काम करता है यहां पर। ईच और एवरी को कितना ही खींच रहेंगे नीच के नीच। इसका मतलब क्या हुआ, ईच और एवरी जब भी किसी सेंटेंस में आते हैं, ईच और एवरी जब भी किसी सेंटेंस में आते हैं, पूरे सेंटेंस को सिंगुलर बना डालते हैं। कभी भी आए, कैसे भी आए, हमेशा क्या रहेंगे, सिंगुलर बना देते हैं। जैसे कैसे, मैंने यहां पर एक एग्जाम्पल दिया, मैंने यहां पर दिया boy and girl, boy and girl, और फिर यहां पर लिखा मैंने बॉय एंड गर्ल, फिर मैंने लिखा हेल्प, और यहां पे लिखा बच्चे मैंने helps, helps the poor, the poor, okay.
अब आपको बताना है कि आंसर क्या होगा, आपको क्या बताना है कि आंसर क्या होगा, हेल्प होगा या हेल्प्स होगा। जल्दी से उठा के पटक दो इसका आंसर, जल्दी से बताओ बच्चे क्या राइट आंसर होगा यहाँ पर। ईच एवरी कितना भी खींच रहेंगे नीचे, बिल्कुल सही बात है, सत्य वचन, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो यहाँ से देखें, इस कंडीशन में, इस कंडीशन में अगर मैं आपसे बात कहूं, इस कंडीशन में अगर मैं आपसे बात करूं तो अब, अब साउंड सही आ रही है भाई, आवाज कम आ रही है, अब बिल्कुल सही आ रही है ना, बिल्कुल अब सही आ रही है, एक बार बता दे, कोई बात नहीं है, वैसे पकड़ के पढ़ा लेंगे आज, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, फिर सुबह देखेंगे बेटा, है ना। थोड़ा सा यही चीज है, तुम नौकरी लग जाओ, जब तुम सब नौकरी लगोगे ना, जब एक अच्छा सा माइक दिलवा के जाना ना, फिर उससे पढ़ाएँगे, फिर आगे वाले स्टूडेंट्स को ये समस्या नहीं आएगी, ठीक है। जब तक हम एडजस्ट ऐसे कर लेते हैं, आप ऐसे एडजस्ट कर लें। तो यहाँ पर देखिए बेटा, बॉय एंड क्या हो गया, गर्ल हो गया, बॉय एंड क्या हो गया, गर्ल हो गया। तो राइट आंसर क्या है यहाँ पर, एक लड़का है एक लड़की है, तो कम से कम दो तो लोग है ही सही ना। अब दो है तो प्लूरल हो ही गए ना, अब जब दो ही हो गए तो फिर हेल्प भी आएगा ना, हेल्प तो सिंगुलर है इसीलिए नहीं आएगा ना। बात समझ में आई कि नहीं आई, बात समझ आई कि नहीं आई, ये बात जल्दी से बताओ। अब देखो अब मामला क्या बनेगा, अब मैं यहाँ पर डालता हूं इफेक्ट, काय का, काय का, टिकटॉक का। जैसे ही टिकटॉक का इफेक्ट डलता है ना भाई साहब, तो आदमी की शक्ल बदल जाती है बिना, बिना मस्करे के, आप बिना, बिना फाउंडेशन के। तो आ जाओ जी, आ जाओ जी। अब मैंने यहाँ पर डाल दिया भाई साहब ये mascara foundation, each boy, each boy and girl, each boy and girl, और लिखा हेल्प, और लिखा यहाँ से हेल्प्स, और यहाँ पे लिखा मैंने द पुअर। क्या लिखा बेटा, द पुअर। अब आपको बताना है कि अब आंसर क्या होगा, तो आंसर क्या होगा बताने की जरूरत नहीं है। ईच और एवरी को कितना ही खींच रहेंगे नीच के नीच, कहीं पर भी आए कैसे भी आए, पूरा का पूरा सेंटेंस सिंगुलर हो जाता है। जब क्या आ जाता है, जब क्या आ जाता है बच्चा, बहुत बढ़िया, जब आ जाता है, है जब आपका ईच आ जाता है। सर आवाज सही आ रही है, आपका हाथ दर्द करेगा बेटा, आवाज प्रॉब्लम कर रही है कौन कौन बच्चों का, कोई नहीं है बेटा, कोई बात नहीं है। जिस जिसकी नौकरी लग जाए यहां आकर एक तो ऐसा बोर्ड दिलवा जाना, सब मिलकर माइक दे देना अच्छा सा, जो ऐसी जरूरत नहीं पड़ेगी गुरुजी को, वरना गुरुजी का हाथ चल जाएगा, एक दिन तो चला लेंगे, बार बार कैसे चलाएँगे। अब यहाँ से देखें, मेरा मकसद सिर्फ इतना सा है कि आप में से ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट जॉब लगे। कोई बात नहीं है बेटा, ये संघर्ष का समय है, ये संघर्ष का समय है मेरे लिए भी और आपके लिए भी, उन लोगों का मुँह बंद करने के लिए जो मुँह फाड़ते हैं ऐसे ऐसे। बिल्कुल बेटा, हर थकना नहीं है, हारना नहीं है, झुकना नहीं है बेटा, किसी भी कंडीशन में झुकना नहीं है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। यहां पर बताइए राइट आंसर क्या होगा, यहां पर राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएँ। अब यहां पर ईच आ गया, और जैसे ही ईच आ गया तो ईच और एवरी को कितना ही खींच रहेंगे नीच के नीच। इस हिसाब से मेरा राइट आंसर कौन सा हो गया, मेरा राइट आंसर हो गया हेल्प्स, क्योंकि अब मामला सिंगुलर होगा, अब मामला सिंगुलर होगा। किसी के दिमाग में यह बात आ जाए कि सर एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये ईच यहां पर भी आ जाता तो, अरे भाई कहीं पर भी आए, कैसे भी आए, किस तरीके से भी आए, सब कुछ सिंगुलर होगा। और सेकंड ग्रेड की बुक आगे आने वाली चार दिन के अंदर अंदर लॉन्च हो जाएगी इंग्लिश की, और इसके बाद काम चल रहा है LDC पे, LDC का भी जुगाड़ बिल्कुल और रीट का भी जुगाड़ बिल्कुल। आ जाओ बच्चे, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है बेटा। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, ठीक है। यहां मैंने क्वेश्चन लिखा each, each girl and each boy, each boy was, was या वर, वॉज या वर प्लेइंग, वॉज या वर प्लेइंग। अब बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वॉज या वर में से राइट ऑप्शन क्या होगा? ईच गर्ल, ईच गर्ल और ईच गर्ल और ईच बॉय अगर कर दूं तो आंसर क्या होगा? आंसर पे फर्क नहीं पड़ेगा, देयर इज नो डिफरेंस, कोई कोई डिफरेंस नहीं है। यहां पर आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, वही आंसर आपका वॉज होगा। क्यों, क्यों होगा वॉज? इसीलिए वॉज होगा बेटा। 200 पार जानी चाहिए, वादा किया तो निभाना, इस बात का ध्यान रखना है बस। बिल्कुल अपने शब्दों पे कभी ना मुकरू, ये RAVI ACHARYA की एक बात है। कभी भी इस ईश्वर ने आज तक ऐसा दिया है कि मैं जो वर्ड बोल देता हूं मुझे अपने शब्दों को वापस ना लेना पड़े, दूसरों के सामने सर ना झुकाना पड़े। बस इस बात का ध्यान रखना, अपने शब्दों की इज्जत करे। जबान का ही बात है बेटा, एक बार जो निकल गया तो निकल गया, चाहे फिर क्यों कितनी भी बड़ी गलती हो बेटा, पर अगर वचन दे दिया तो दे दिया। आ जाओ बेटा, आ जाओ जल्दी से। अब यहां पर देखिए राइट आंसर क्या हुआ, सही बात है, वो आंसर हो गया, वर नहीं हुआ। अब मैं एवरी का भी एग्जांपल दे देता हूं। जैसे मान लीजिए यहां मैंने लिखा एवरी, एवरी के बाद लिखा मैंने एवरी स्टूडेंट, क्या लिखा? Every student and every student and every, every, every teacher, every teacher, और फिर लिखा मैंने प्ले, और यहां लिखा मैंने प्लेज, प्लेज। अब बताओ राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बता बेटा, प्ले और प्लेस में से राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से राइट आंसर दे दे। ईच और एवरी वापस साथ नहीं छोड़ेगा ये, बिल्कुल साथ नहीं छोड़ेगा बेटा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल कोई टेंशन वाली बात नहीं है जी, बिल्कुल। मेहनत इतनी करो कि सफलता की खुशबू आने लग जाए बेटा। काई की इंग्लिश बेटा, काई के रूल है इसमें यार, एक भी रूल नहीं लिखवाऊंगा, ये मेरा वादा है। बिल्कुल बेटा, ऐसे ही वीडियो लाखों में नहीं गए हैं और ऐसे ही कोई वीडियो हमने किसी भी पॉपुलर या बहुत बड़े प्लेटफॉर्म पे जाकर लाखों व्यूज नहीं लाए हैं बेटा। बिल्कुल जो चैनल जीरो जीरो पे चैनल था उसको उठाकर फिर हमने व्यूज लाए हैं। तो बेटा कुछ ना कुछ मेहनत करते हैं बस, और कुछ नहीं है, यही हमारा हथियार है, अंतिम और पहला और लास्ट यही है बेटा। यहां से देखिए, यहां से राइट आंसर क्या होगा, बस तुम आंसर की कमी नहीं बताने दो, फटाफट फटाफट फेंको बेटा, सारी रात काली नहीं करनी, हमको सोना है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल बेटा, every student and every teacher, यहां पर आंसर क्या होगा, प्लेस हो जाएगा, क्योंकि ईच और एवरी को कितना ही खींच रहेंगे नीच के नीचे। जय कल्याण। अब यहां से देखो, अगर मान लो ये ताबड़तोड़ we each, we each support, अब ये क्वेश्चन बड़ा भयंकर है, अब जो भी इसका आंसर दे देगा ना वो गया भाई साहब, वो वीडियो वो LDC बन गया। वी ईच सपोर्ट या सपोर्ट्स द पुअर, अब बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा, अच्छे तरीके से इसका राइट आंसर बताएं। करेक्ट ये चाहिए मुझे, इसका आंसर चाहिए। अब इसका आंसर थोड़ा सा आपको धुआं खिलाएगा। क्या धुआं खिलाएगा बेटा? कैसे खिलाएगा मैं बता रहा हूं, जैसे खिलाएगा। जल्दी से आ जाओ फटाफट फटाफट। सर कौन से एग्जाम के लिए पढ़ा रहे हैं बेटा? Subject verb Agreement नाम ये तो पूछो ही मत हो कौन से एग्जाम के लिए भाई, आपके VDO के लिए, आपके LDC के लिए, आपके ग्रेड सेकंड के लिए और आपके रीट के लिए, और आपका कोई सा भी एग्जाम हो बेटा उसी के लिए ये आंसर है, उसी के लिए ये आपका टॉपिक चल रहा है। Subject verb agreement is the topic. यहां से देखिए राइट आंसर क्या होगा, मेरे पास सपोर्ट आंसर आया, जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो मुझसे जुड़े हुए हैं वो समझ गए, वो समझ गए सर यहां पर थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो गया, ये ईच तो आया है लेकिन यहां पर मेरा आंसर सिंगुलर नहीं होगा, आंसर होगा सपोर्ट, यानी कि प्लूरल आंसर होगा। काहे होगा? इसीलिए हुआ कि भाई साहब इसमें सब में ईच पहले आया, सब में ईच पहले आया या एवरी पहले आया, ये देखो यहां पर पहले आया, ये देखो यहां पर पहले आया, लेकिन इस बार दूसरे नंबर पे आया। इसका मतलब मामला सेट है। और मामला क्या सेट है चुटकू? चुटकू मियां यहां पर वी आपका सब्जेक्ट है, और जब वी आपका सब्जेक्ट है तो वी आपका होता है हम, दस का दम। वी का मतलब होता है हम, दस का दम। इसका मतलब वी के अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा? सपोर्ट। यहां पर करेक्ट आंसर होगा मेरा। राइट आंसर क्या होगा बच्चे मेरा? सपोर्ट आंसर होगा। बिल्कुल बेटा दस परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, ध्यान रखना, स्पीड बिल्कुल ध्यान रखना इस बात का। अगर नहीं होगा बेटा, मुझे पता आप लोगों का पड़ा हुआ है, मैं तो इसको अभी चिपका दूंगा पूरे टॉपिक को, और इसके बाद इसके क्वेश्चन धमाकेदार धमाकेदार क्वेश्चन इसके साथ आ जाओ। अब देखिए आगे, अब देखिए कहानी आगे की, और आगे की कहानी कैसी होगी, यहां पर इसको चेंज करेंगे हम पहले तो। अब यहां से आ जाओ, कई बार आपको ये वर्ड सुने सुने होंगे, आइदर और। ये वर्ड किस किस ने सुना है? आइदर और। फिर मैंने यहां पे लिखा है क्या? नाइदर नोर। क्या लिखा है बच्चे? नाइदर नोर। और फिर मैंने यहां पर क्या लिखा है? Not only, not only but also. क्या लिखा है? Not only but also. बात समझ में आ गई? Not only but also मैंने यहां पर देखा है, और यहां पर मैंने लिखा है और। अब आपको क्या बताना है? आपको यह बताना है बच्चा, आपको यह बताना है कि यहां पर जो वर्ब आएगी ना, ये कमाल का क्वेश्चन है बेटा, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन ना पूछा हो यार, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछा हो। इस बात को बताए, जल्दी से बताए, जल्दी से बेटा। बहुत बढ़िया सर जी, माइक शर्ट पर लगा लो बेटा, फिर आवाज नहीं आ रही, बताए, ऐसे कमेंट आते हैं। और आपका पढ़ाना इंपॉर्टेंट है, माइक चाहे से कुछ, माइक तो तुम जब नौकरी लगोगे जब ही लगाएंगे। अब फटाफट अच्छा सा दे जाना बेटा। बहुत बढ़िया, thank you बेटा, thank you. Video खल्लास। बिल्कुल बेटा, यहां पर LDC में इतने सारे सिलेक्शन हुए हैं तो ऐसे ही नहीं हुए बेटा, ऐसे ही नहीं हुए हैं, बड़ी मेहनत के साथ वहां पर भी महाकुंभ के मेले लगे थे, लगाने वाले तो हम ही थे भाई साहब, आज कोई बात नहीं है। महाकुंभ के मेले, तांडव महातांडव सब हुआ था अपना, बस आपका सपोर्ट चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। कोई बात नहीं, एक रात मेहनत कर लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा। बस यह है कि आपका जो विश्वास है वो टूटने ना दूंगा ना, टूटने ना दूंगा, इस बात को ध्यान दे।
ओके ओके, बहुत बढ़िया। डेली टॉपिक करवाते हो, बिल्कुल उसका भी टाइम टेबल बताऊंगा अभी, बिल्कुल उसका भी आपको भी टाइम टेबल बता दिया जाएगा, परवाह करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए बच्चे, इसके बाद अब यहां से जल्दी से आ जाओ। तो यहां पर आने वाली वर्ब, यहां पर जो वर्ब आएगी वो वर्ब आएगी कैसी, वो वर्ब आएगी कैसी, इसकी बात कर लेते हैं, ठीक है, इसकी बात कर लेते हैं। तो वर्ब सिंगुलर आएगी या वर्ब प्लूरल आएगी, वर्ब सिंगुलर या प्लूरल। अब यहां से एक बात देखो, कमाल की बात क्या है कि सबसे पहले तो यहां पर जो सब्जेक्ट होगा, यहां पर जो सब्जेक्ट होगा, यहां पर जो सब्जेक्ट होगा, एक सब्जेक्ट यहां पर होगा, यहां सब्जेक्ट होगा, यहां होगा, यहां होगा और यहां होगा। तो सबसे पहले तो मुझे बताओ कि आएगी किसके अकॉर्डिंग, आएगी किसके अकॉर्डिंग, ये वर्ब इसके अकॉर्डिंग आए या इसके अकॉर्डिंग आए, जल्दी से बताओ। पहले के अकॉर्डिंग आएगी या दूसरे के अकॉर्डिंग, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बताएं, फर्स्ट के अकॉर्डिंग या दूसरे के अकॉर्डिंग। चलिए फर्स्ट के अकॉर्डिंग जल्दी से बताएं, जल्दी से फटाफट। As well as, along with, together with, ये, ये अभी अभी बाद में बताएंगे, इसका भी अभी बताएंगे। जल्दी से पहले आप बताएं, फर्स्ट के अकॉर्डिंग या सेकंड के अकॉर्डिंग, मतलब वर्ब के पास में है जो या वर्ब से दूर है जो? सेकंड के अकॉर्डिंग। बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है बेटा, एकदम सही आंसर आया है आपका। जो यहां पर वर्ब आएगी ना, वो वर्ब अपने पास में कौन है उसके अकॉर्डिंग आएगी, इससे तो कोई लेना देना ही नहीं है। पास में कौन है, पास में कौन है उसके अकॉर्डिंग आएगी। जैसे मान लीजिए पास में कौन है, मैं बताता हूं पास में कौन है, ध्यान से देखना, इधर ध्यान से देखना। जैसे मैंने क्वेश्चन लिखा राम और, राम और हिज फ्रेंड्स, राम और हिज फ्रेंड्स वॉज या वर, वॉज या were making a noise, making, making a noise. अब मुझे ये बताओ कि राइट आंसर क्या होगा। अब जल्दी से बता बेटा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। एक बार बेहतर तरीके से कोशिश करें आप बताने की, नहीं होती तो भी कोई बात नहीं है, नहीं हो तब भी कोई बात नहीं है, पर कोशिश करें। जल्दी से बताओ यहां से राइट आंसर क्या होगा। मदन लाल गुजर जी पूरा जीरो से लेके टॉप तक, चिंता मत करो, ये मेरे पे छोड़ दो, बस आप पढ़ो। तो यहां पर देखिए, यहां पर राइट आंसर क्या आया? जी हाँ, ब-, बिल्कुल बिल्कुल, शाबाश बेटा, शाबाश शाबाश। यहां पर देखिए वॉज या वर, तो वॉज या वर से आपका समझ में आ गया होगा, क्या समझ में आ गया?
कि यहाँ पर बेटा राइट आंसर क्या होगा? वर होगा। क्यों? वर्ब के पास में कौन है? हिज फ्रेंड्स है। तो वर्ब इसके अकॉर्डिंग ही आएगी, हिज फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग ही वर आएगी। राम का तो कोई लेना देना है ही नहीं ना, राम का तो कोई लेना देना ही नहीं है यहाँ पर। अब ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता, उल्टा कर दो इसे, हिज फ्रेंड्स क्या कर दूँ? हिज फ्रेंड्स और राम, हिज फ्रेंड्स और राम, और यहाँ कर दूँ वॉज, और यहाँ कर दूँ वर, और यहाँ पर कर दूँ बच्चा मेकिंग, और मेकिंग के बाद कर दूँ अनोइज। अब मुझे बताओ कि अब आंसर क्या होगा। अब थोड़ा सा आंसर में चेंज है, और जल्दी से आंसर बताओ कि अब आंसर क्या होने वाला है इसका। बताइए फटाफट बताएँ, जल्दी से बताएँ इसका राइट आंसर क्या होगा। हेलो, नहीं, मत आना, मत आना, मत आना, पापा वही जा रहे हैं और खाना खा लिया उन्होंने। चलो जी, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया? यहाँ पर राइट आंसर आपके समझ में आ गया होगा। वापस कौन सा आंसर होगा यहाँ पर? यहाँ पर बिल्कुल सत्य वचन बच्चे, बिल्कुल सत्य वचन। यहाँ पर करेक्ट आंसर वोज होगा, वर नहीं होगा। क्यों? इस बार वर्ब के पास में कौन है? इस बार वर्ब के पास में राम है। बात समझ में आ गई। इसके बाद फिर देखिए यहाँ से, यहाँ से बात समझ में आ गई। अब मैंने लिखा नाइदर, है ना, neither, neither Seema nor, nor her sisters, nor her sisters, her sisters come या comes daily in the class, in the class, और ये लिख दिया मैंने डेली। अब बताइए राइट आंसर क्या होगा। अब बताओ यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से बताओ, चिपका दो फटाफट इसे, फटाफट बता दो, चिप, चिपका दो जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, शाबाश बेटा, शाबाश। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से बताएँ, जल्दी से बताएँ। और यहाँ पर ध्यान से देख ले, VDO मेंस की कंप्लीट क्लासें यहाँ चल रही है, VDO मेंस की कंप्लीट फ्री क्लासेस यहाँ पर चल रही है, चैनल पे जाकर विजिट करें। और इसके बाद LDC की यहाँ पर कंप्लीट क्लासेस वो भी फ्री चल रही है, चैनल पे जाके विजिट करें। और फिर अगर मैं बात करूँ राजस्थान LDC है बेटा, है राजस्थान LDC है, चौदह हजार पोस्ट है इसमें, सबको फॉर्म भरना है बेटा, सबको बाबू बनाऊँगा बेटा, सोना बाबू सब बनाएँगे, ठीक है। और यहाँ पर रीट, रीट की भी आपको कंप्लीट क्लासेस फ्री मिल रही है। और ग्रेड सेकंड, ग्रेड सेकंड में आपको मात्र ENGLISH की क्लास मिल रही है। ग्रेड सेकंड में मात्र आपको किसकी क्लास मिल रही है? अभी ENGLISH की क्लास मिल रही है। ये सारी की सारी क्लासेस बिल्कुल फ्री आपके द्वार है। क्या? बिल्कुल फ्री आपके द्वार है। सभी को टाइम टेबल पता होगा, अगर टाइम टेबल पता नहीं है तो ये नंबर का स्क्रीनशॉट ले ले और मुझे आराम से टीम को यहाँ पर कंप्लीट आप मैसेज कर दे, सारा टाइम टेबल आपको बता दिया जाएगा, परवाह करने की कोई जरूरत नहीं है। ये नंबर नोट कर ले, बिल्कुल डाल ले इसको बेटा, ध्यान रखे इस बात का, खोपड़िया में डाल ले, खोपड़िया में डाल ले बढ़िया तरीके से। तो यहाँ से राइट समझ में आ गए बेटा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, शाबाश।
हाँ जी बिल्कुल, चौदह हजार से ऊपर पोस्ट है बच्चे, चौदह हजार से ऊपर, ध्यान रखना इस बात का। बिल्कुल बिल्कुल। तो यहां से नंबर सबने नोट कर लिए होंगे अच्छे तरीके से। आपको टाइम टेबल से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, किसी क्वेश्चन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, आप बिल्कुल यहां पर अप्लाई कर सकते हैं, चीजें बता सकते हैं। क्योंकि अभी मैं बात करूंगा तो इतना टाइम अपने पास नहीं है, है ना, इतना अपने पास टाइम नहीं है कि मैं आपको बात करूं कि कौन सा सब्जेक्ट कौन सा टाइम है। तो आप अच्छे से बस इस नंबर को नोट कर ले और मैसेज कर दे, सुबह आराम से सारी चीजें आ जाएगी आपके पास, ठीक है। चलो जी, अब आगे की कहानी सुनिए। अब इसका राइट आंसर क्या होगा? Neither Seema nor her sisters. तो जब नॉर हर सिस्टर्स की बात चल रही है तो सिस्टर्स का मतलब तो ज्यादा ही हो गया ना भाई, सिस्टर्स का मतलब तो ज्यादा ही हो गया। अब जब ज्यादा ही हो गया तो यहां पर तो फिर प्लूरल ही आएगा, कम नहीं आएगा, ये तो गलत है, कम आंसर होगा क्योंकि ये प्लूरल है। तो बात समझ में आ गई ना? जी बिल्कुल, जी हाँ सिद्धार्थ शर्मा जी, टाइम की बहुत कमी होती है, आप हमेशा उस टाइम पे कॉल करते हैं जिस टाइम या तो हम CLASS में हो रहे होते हैं, या फिर हम किसी मीटिंग में हो रहे होते हैं, या फिर हम कहीं ना कहीं होते हैं। तो सारी चीज आप मैसेज छोड़ दे, उसके ऊपर सबका जवाब मिल जाएगा, एक दिन लेट मिल जाएगा चाहे, ठीक है। फॉर्म अब, अब निकलेंगे बेटा, फॉर्म अब निकलेंगे। सारी क्लासेस है सर, ज्योग्राफी पॉलिटिकल की क्लासेस भी है, बिल्कुल सारी क्लासेस है, कंप्लीट क्लासेस है। Don't talk now in this class, send your messages at the number. इस नंबर के ऊपर आप सेंड कर सकते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर कोई भी आपका जो भी समझ नहीं आया वो आपको सारा टाइम टेबल सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है, ठीक है। और अगर समस्या है तो टाइम टेबल यहां पर Edupath Acharya Classes के नाम से टेलीग्राम है, Edupath Acharya Classes के नाम से टेलीग्राम है। इस टेलीग्राम के ऊपर कंप्लीट टाइम टेबल सेंड किया जा चुका है, आप इसको सर्च करें। और, और भी यहां पर देखिए ENGLISH डाउट्स क्लियर आउट, क्या ENGLISH डाउट्स क्लियर आउट, यहां पे लिखा है मैंने ENGLISH डाउट्स क्लियर आउट। यहां ENGLISH का समंदर है, यहां ENGLISH का समंदर है इस टेलीग्राम के ऊपर, क्योंकि यहां पर यह डाउट के लिए बना हुआ है। और डाउट के साथ साथ इस बात को ध्यान दे, इस बात को ध्यान दे कि यहां पर आपको सारी किताबें मिलेगी, सारे नोट्स मिलेंगे, हर चीज यहां पर फ्री मिलेगी बेटा। बिल्कुल Edupath Acharya Classes राजस्थान में हर एक बच्चे को पढ़ाकर मानेगा, चाहे उसकी इच्छा हो चाहे उसकी इच्छा नहीं हो, ऑनलाइन झापट मारनी पड़ जाए चाहे। बहुत बढ़िया, तो बात समझ में आ गई। अब मैं चलता हूं आगे, आ जाओ जल्दी से। चलो जी बेटा, इनको हटा देता हूं मैं। चलो स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप पहले, फिर हटाऊंगा। जल्दी से जल्दी से जल्दी से, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी स्क्रीनशॉट ले ले। इतना टाइम लगता है कि यार स्क्रीनशॉट में, फटाफट स्क्रीनशॉट ले ले एक बार जल्दी से, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। बहुत बढ़िया, उम्दा प्रदर्शन, बेहतरीन बच्चा, बेहतरीन, मजा आ गया, मजा आ गया, कतई जहर, कतई जहर। तो सारा काम हो गया होगा, सारा काम बिल्कुल हुआ कि नहीं हुआ? चलो जी चलो, अब आ जाओ। ओहो, ओ मारकर गिर गया।
अब यहाँ से ये बात तो समझ में आ गई। अब देखिए ये दूसरा दूसरा स्ट्रक्चर देखिए, आपको लिखा हुआ मिल सकता है ईच, आपको लिखा हुआ मिल सकता है एवरी वन, आपको लिखा हुआ मिल सकता है आइदर, आपको लिखा हुआ मिल सकता है नाइदर, आपको लिखा हुआ सक, मिल सकता है वन, आपको लिखा हुआ सकता है एनी, एनी क्या मिल सकता है, एनी मिल सकता है क्या। तो ईच हो जाए, एवरी वन हो जाए, आइदर हो जाए, नाइदर हो जाए, वन हो जाए, एनी हो जाए, ठीक है सर, पढ़ाओ लास्ट में, ओके ठीक है। अब यहाँ से देखिए, फिर यहाँ पर देखिए, यहाँ से देखिए, यहाँ पर देखिए, इन सबके बाद आपको एक वर्ड मिलेगा, इन सबके बाद आपको एक वर्ड मिलेगा जिसका नाम क्या है, ऑफ है। जिसका नाम क्या है बच्चे, ऑफ है। और ये बात फिर ध्यान देनी है, ध्यान देनी है, ऑफ के बाद में आने वाला नाउन हो या आने वाला प्रोनाउन हो, दोनों ही कैसे आने चाहिए, प्लूरल आने चाहिए। इस बात की गारंटी है, इस बात की क्या है बच्चे, गारंटी है। क्या आपको ईच ऑफ मिल सकता है, एवरी वन ऑफ लिखा हुआ मिल सकता है, आइदर ऑफ लिखा हुआ मिल सकता है, नाइदर ऑफ लिखा हुआ मिल सकता है, वन ऑफ लिखा हुआ मिल सकता है, या फिर एनी ऑफ लिखा हुआ मिल सकता है। बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। एनी ऑफ लिखा हुआ मिल सकता है। और इसके बाद में आने वाला नाउन हो या आने वाला प्रोनाउन हो, नाउन या प्रोनाउन दोनों ही, दोनों ही नाउन या प्रोनाउन दोनों ही क्या होते हैं बेटा, प्लूरल आते हैं, दोनों ही क्या आते हैं, प्लूरल आते हैं। लेकिन जो आपकी वर्ब होती है, लेकिन जो आपकी वर्ब होती है वो हमेशा कैसी आती है, वो हमेशा सिंगुलर आती है। कैसी आती है वर्ब, हमेशा सिंगुलर आती है, इस बात का ध्यान देना, ठीक है, बहुत अच्छी बात। अब यहाँ से मैंने क्वेश्चन लिखा, मैंने लिखा each of the girls, each of the girls, ठीक है, ईच ऑफ द गर्ल्स। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से अब आपको बताना है, ठीक है, यहाँ पे लिखा मैंने आर्ग्यू, या फिर यहाँ पे लिखा मैंने argues, argues with the teacher, with the, with the teacher. एक ही सेंटेंस में तुम्हें सारी चीजें समझनी है, ध्यान रखना इस बात का, एक ही सेंटेंस में तुम्हें सारी की सारी चीजें समझनी होगी, इस बात का आप ध्यान दें। आर्ग्यू आएगा या फिर आर्ग्यूज आएगा, ये आपको ध्यान देना है, दोनों में से क्या आएगा। अब जल्दी सर सेकंड ग्रेड की क्लास, बिल्कुल बिल्कुल शिवानी जी, हर एक वैकेंसी के लिए आज की क्लास होगी। कविता यादव जी नमस्कार जी, नमस्कार बेटा। ये क्लास दो दिन तक शेयर होनी चाहिए, उन बच्चों तक पहुंचनी चाहिए जो मुझसे मिल नहीं पाए हैं, या फिर उन बच्चों तक जानी चाहिए बेटा जो मुझे ढूंढ रहे हैं पर उनको ये नहीं पता कि RAVI ACHARYA सर अब कहाँ पढ़ा रहे हैं। सबको बताना है बेटा RAVI ACHARYA sir Edupath Acharya classes पर पढ़ा रहे हैं। बहुत अच्छी बात। यहां से देखिए तो यहां लिखा हुआ है ईच ऑफ द गर्ल्स, तो यहां पर ईच ऑफ के बाद गर्ल्स तो प्लूरल ही आता है, नाउन हो या प्रोनाउन हो दोनों ही प्लूरल आएगा, लेकिन वर्ब हमेशा कैसी आती है, वर्ब हमेशा सिंगुलर आती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चे, आर्ग्यूज इसका राइट आंसर होगा, आर्ग्यू राइट आंसर नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर आपके दिमाग में आ गया होगा। फिर इसके बाद मैंने एक एग्जाम्पल और लिखा और मैंने लिखा every one of, every one of them, every one of them, every one of them has या have achieved achieved the prize. अब बताओ इसमें हैज आएगा या हैव आएगा, जल्दी से बताओ, फटाफट बताओ बेटा, इतना समय नहीं लगना चाहिए। इसमें हैज आएगा या फिर हैव आएगा, एक बार जल्दी से इसका राइट आंसर दे दे, हैज आएगा या हैव आएगा। अब देखो आपको रटने की बात नहीं है, है ना। अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं कि ऐसा क्यों, है ना। रोज लगती है सेकंड ग्रेड की क्लास, पर डे लगती है। आप चैनल पे जाए, आपको बता दिया है कि इस नंबर के ऊपर आपकी कोई भी क्वेरीज हो, कौन सी क्लास कब लगती है, कहाँ लगती है, क्या टाइम टेबल है, सब पूछ सकते हैं, ठीक है। तो every one of them has have achieved the prize. अब इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चे जल्दी बताएं। Each of, every one of, either of, neither of, one of, any of, इन सबके बाद में आने वाला नाउन हो, आने वाला प्रोनाउन हो, कैसा आता है, प्लूरल आता है। लेकिन वर्ब हमेशा कैसी आती है, वर्ब हमेशा सिंगुलर आती है। तो इसका राइट आंसर क्या बैठेगा, हेज, यहां पर राइट आंसर बैठेगा हैव। दूसरी बात सर एक बात बताओ, सिंगुलर क्यों आती है, है ना, सिंगुलर क्यों आती है, इसका ध्यान सुनो, क्योंकि पहले ही पिछले जन्म में हम एक बात पढ़ के आए, कौन सी बात, कि वर्ब हमेशा सब्जेक्ट के अनुसार आती है, वर्ब हमेशा सब्जेक्ट के अनुसार आती है। और इन सभी सेंटेंसेस के अंदर जो सब्जेक्ट, ये ऑफ के बाद में सब्जेक्ट कभी भी नहीं होता, ऑफ के पहले जो है ये भाई साहब सब्जेक्ट है, ऑफ के पहले जो है ये भाई साहब सब्जेक्ट है। तो ईच हो गया, एवरीवन हो गया, आइदर हो गया, नाइदर हो गया, वन हो गया, एनी हो गया, ये सबके सब सब्जेक्ट है। और जब ये सबके सभी सब्जेक्ट है ना, जब ये सबके सभी सब्जेक्ट है तो ये सब सिंगुलर का सेंस देते हैं, और सिंगुलर का सेंस देंगे तो फिर भाई साहब वर्ब भी कौन सी आएगी, वर्ब भी इसकी सिंगुलर ही आएगी। इस बात को ध्यान देना, बिल्कुल बिल्कुल। बात समझ में आई क्यों आई? तो यहां पर राइट आंसर क्या हुआ, ये हो गया। सबको, किसी को कोई आपत्ति है तो जल्दी से अपनी आपत्ति बताए। सेकंड ग्रेड की क्लास रोज लगती है शिवानी जी, कितने बार बता दिया आपको, हद होती है किसी बात की। ये नंबर इसीलिए लिखा गया है, आपको जो पूछना है आप पूछ सकते हैं। 10 से 11 लगती है सेकंड ग्रेड की क्लास, ठीक है बच्चे, बिल्कुल बिल्कुल पढ़ने में ध्यान दीजिए। ये टॉपिक आप ही का टॉपिक है, आपके लिए ये मैं पढ़ाई सिर्फ और सिर्फ आपके लिए रहा हूं, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर इतना ऐसे घबराए नहीं बच्चे, बिल्कुल ना घबराए, जब सब कुछ चलिए आपके लिए रहा है तो फिर घबराने की क्या बात है ना। जी बिल्कुल, शाबाश बेटा, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं और फिर कंटिन्यू करते हैं सेशन को। चलिए बेटा, जिनके नहीं समझ आया वो ध्यान से सुन ले, ध्यान से सुन ले अब की बार, तुम्हारे इधर उधर की बातों के चक्कर में कभी भी सेंटेंस ऐसे हो, कैसे हो? Each of, every one of, either of, neither of, one of, any of, इनके बाद में आने वाला नाउन या प्रोनाउन प्लूरल आता है, लेकिन वर्ब हमेशा कैसी आती है? वर्ब हमेशा सिंगुलर आती है। वर्ब हमेशा कैसी आती है? वर्ब हमेशा सिंगुलर आती है, इस बात को ध्यान देना है। जब वर्ब सिंगुलर आती है तो देखो ईच ऑफ द गर्ल्स, भाई साहब प्लूरल आया ना गर्ल्स, प्लूरल आया ना गर्ल्स। विक्रम मीणा जी ध्यान से देखिए, इधर मैसेज टाइप ना करें यार, इधर देखिए आप। तो each of the girls, girls तो प्लूरल है, लेकिन वर्ब कौन सी आएगी? सिंगुलर। क्यों? ईच ऑफ के बाद तो प्लूरल ही आता है। ईच ऑफ हो, एवरीवन ऑफ हो, आइदर ऑफ हो, नाइदर ऑफ हो, और वन ऑफ हो या एनी ऑफ हो, इन सब के बाद में वर्ड प्लूरल ही आता है। लेकिन वर्ब कैसी आती है? वर्ब हमेशा सिंगुलर आती है। तो यहां पर राइट आंसर आर्ग्यूज हो गया। फिर देखो एवरी वन ऑफ देम, ये भी प्लूरल है, देम, देम प्लूरल है भाई, लेकिन यहां पर भी आंसर क्या होगा? यहां पर भी सर आज पढ़ाने मजा आया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो यहां पर भी आंसर हेज हो गया। बात समझ में आई विक्रम कुमार मीणा जी? बिल्कुल शांति से देखिए, एक भी बच्चे के अगर समझ नहीं आए तो फिर दिल पे दर्द होगा बेटा यहाँ पर। इसलिए हर एक बच्चे के रात अगर बच्चा मुझे देखने के लिए जगह है तो ये मेरी ड्यूटी बनती है, मेरा कर्तव्य होता है कि उसके समझ में आना चाहिए। अगर वो रात के 10 बजे मेरे साथ पढ़ रहा है तो ये उसकी गलती नहीं, ये मेरी गलती होगी अगर उसे समझ में नहीं आया तो। किसी के भी बेटा, ये पेड से भी भयंकर क्लास है बेटा, आपकी हर एक कमेंट के को समझा जाएगा, हर एक कमेंट के ऊपर आपका सही अनुमान दिया जाएगा, सही बात करी जाएगी। ठीक है, अब मैं यहां से एक क्वेश्चन आप सबसे पूछूंगा और इसका आंसर सही आ गया तो मैं समझ जाऊंगा समझ में आ गया। One of my friends is या आर लिविंग इन मुंबई। अब इसका आंसर आप दो, अगर आंसर सही गया तो मैं समझ जाऊंगा कि समझ में आया है, आंसर गलत दे दिया तो फिर झापट आ रही है, ऑनलाइन इधर से भेज रहा हूं पार्सल करके। अब जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट बता दे बेटा, जितना जल्दी हो सके इसका राइट आंसर दे दे, जितना जल्दी हो सके इसका राइट आंसर आ जाना चाहिए। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, शाबाश। गुड नाइट बोलने आई इतनी जल्दी, ये देखो भाई साहब। Very good evening, good evening. सब साथ नहीं आए, एक साथ आ जाते तो मजा आ जाता बेटा क्लास में ना, मजा आ जाता। तुम सब, यही तो तुम्हारी गलती है कि तुम एक साथ बिल्कुल भी नहीं आते यार। तुम्हें कहते कहते मैं परेशान हो गया, पर तुम आज तक साथ नहीं आए, आज तक तुम एक साथ नहीं आए। कौन क्या ही करे भाई साहब तुम लोगों का।
चलिए बहुत बढ़िया, बेहतरीन, यहां पर आंसर मेरे पास आया है अच्छा सा। अब यहां पर राइट आंसर क्या हो गया? इज हो गया, आर नहीं हुआ, इज हो गया, आर नहीं हुआ। और इसी के साथ आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, इंग्लिश में, इंग्लिश में कहीं पर भी प्रेपोजिशन आ जाए ना, तो प्रेपोजिशन के बाद हमेशा ही प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आता है। क्या आता है? ध्यान से देखो इधर, ध्यान से बेटा, इस वाले कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लेना, ध्यान से समझ लेना कि अगर इंग्लिश में कहीं पे भी प्रेपोजिशन आ रही है तो प्रेपोजिशन के बाद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आता है, और जब प्रेपोजिशन के बाद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आता है तो यहां पर क्या आती है? वर्ब। अब मुझे ये बताओ कि यह वर्ब किसके अनुसार आएगी? क्यों? क्योंकि जब ये ऑब्जेक्ट है तो फिर सब्जेक्ट कहां होता है? सब्जेक्ट यहां पर पान खा रहा है, सब्जेक्ट यहां पर पान खा रहा है, और अगर सब्जेक्ट यहां पान खा रहा है तो यहां आने वाली वर्ब को कौन डिसाइड करेगा? ये वाला सब्जेक्ट डिसाइड करेगा जो यहां से ये बनकर जा रहा है। आई बात समझ? आई बात समझ यहां से? बहुत अच्छे। अब यहां देखो, अगर आपका सेंटेंस ये विद हुआ, अलोंग विद हुआ, टुगेदर विद हुआ, टुगेदर विद हुआ, बिसाइड्स हुआ, एज वेल एज हुआ, इन एडिशन टू हुआ, रेदर देन हुआ, अकॉम्पेनिड बाय हुआ, तो ध्यान दें इन सबके बाद तो इसका ऑब्जेक्ट रहेगा, और यहां पर जो वर्ब आती है वो किसके अकॉर्डिंग आएगी? सब्जेक्ट कहां रहेगा? इन सबसे पहले यहां पर सब्जेक्ट होगा, तो वहां वर्ब को कौन डिसाइड करेगा? ये, ये करके दिखाओ, ये डिसाइड करेगा। अब बारी आती है इसके एग्जाम्पल की, अब बारी आती है इसके एग्जाम्पल की, ध्यान देना ना बेटा, फर्स्ट सेकंड वर्ड ना देखिए बेटा, सब्जेक्ट एक ही है, सब्जेक्ट प्रेपोजिशन के पहले होता है, हम गलती से इसको मान बैठते हैं तो फिर गलती तो होगी ना, है ना, गलती तो होगी नहीं होगी। एंड नॉट हुआ, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल दे देता हूं मैं और अभी पता लग जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी। ये लो भाई, अब मैंने यहां एक सेंटेंस लिखा, मैंने लिखा, क्या सेंटेंस लिखा? मैंने लिखा Alina, Alina with, Alina with, with her parents, parents, फिर लिखा मैंने वॉज, वर, वॉज या were living in Jaipur at that time, at that time. बताओ भाई साहब इसका राइट आंसर क्या होगा, बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से चेप दे फटाफट आंसर। सर बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, जल्दी से इसका राइट आंसर दे दे, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, जितना जल्दी हो सके।
और फिर यहां से देखिए, he and not his friends was या were present there. अब बताएं यहां पर राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएं बच्चे, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट चेप दो राइट आंसर। 200 की वॉचिंग चलनी चाहिए बेटा आज, अभी तो मौसम चलेगा 11 बजे बाद का बेटा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आप सबका प्रयास रहा तो बिल्कुल बेटा शपथ सफलता की Edupath Acharya के साथ। आ जाओ बेटा। तो यहां से राइट आंसर मेरे पास आने लगे हैं और मैं जल्दी से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा इनको। तो यहां से देखिए, यहां पर देखिए, सबसे पहले यहां पर क्या है, विद, विद क्या है, प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद होता है प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो इसका मतलब हर पेरेंट्स क्या है, हर पेरेंट्स ये प्लूरल हुए, हर पेरेंट्स अगर प्लूरल है तो फिर सब्जेक्ट कहाँ है बेटा, सब्जेक्ट अलीना, ये रही अलीना, क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है। तो सब्जेक्ट कहाँ होता है, सब्जेक्ट पहले पान खा रहा होता है, तो उसके पान को बाहर निकालो और इधर वर्ब को डिसाइड करो। तो यहां पर ये अगर सिंगुलर है तो यहां पर ये भी सिंगुलर होगा, वॉज आंसर होगा, वर आंसर नहीं होगा, वॉज आंसर होगा, वर आंसर नहीं होगा। बात आई समझ ना? जना बिटिया नहीं भूला, मेरी इस बिटिया को नहीं भूलूंगा, ठीक है बच्चे, बहुत बढ़िया, क्या कितना बहुत बढ़िया बेटा। कुछ कर गुजरने का अरमान मेरे दिल में है, जो प्यार आप मुझे दिखाते हैं वो कि सर इस बहुत अच्छी बात, मुकेम्बो खुश हुआ, बहुत बढ़िया। किस बात के लिए कॉल आ रहा है कि ऐप खरीद लो? चलो जी चलो आ जाओ। अब यहां पर देखिए इसका राइट आंसर क्या हुआ, ही एंड हिज फ्रेंड्स, क्या लिखा हुआ है, ही एंड हिज फ्रेंड्स। अब वॉज या वर प्रेजेंट देयर। अब यहां पर देखिए इसका राइट आंसर जल्दी से बताइए, जल्दी से फटाफट सेंड कर दे, वॉज या वर, वॉज या वर, वॉज या वर। तो बच्चे यहां पर एक बात देखनी होगी कि एंड नॉट भी प्रेपोजिशन या प्रेपोजिशनल फ्रेज की तरह काम करता है और इसके बाद भी इसका ऑब्जेक्ट है। जब ये भी इसका ऑब्जेक्ट है तो फिर इसका सब्जेक्ट कहाँ है मेरे भाई, इसका सब्जेक्ट ये रहा ही, तो ही के अकॉर्डिंग वॉज आएगा या वर आएगा, वॉज आएगा या वर आएगा, तो भाई साहब वॉज आंसर होगा, वर आंसर नहीं होगा। एक एक बात ध्यान से समझ लेना, बहुत अच्छी बात, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसके बाद फिर देखो यहां से, फिर देखो यहां से, यहां मैंने एक बात लिखा, my friends My friends along with me, along with me, ठीक है, हैज या have finished, finished the work, finish the work. बेटा इस राजस्थान के सभी स्टूडेंट्स ढूंढ रहे हैं कि RAVI ACHARYA सर कहां पढ़ा रहे हैं। बेटा इस बात को ध्यान देना, यह आपकी ड्यूटी, आपका कर्तव्य बनता है कि हर बच्चे को यह बात बता दे, क्योंकि एक, एक शिष्य को अपने अध्यापक से मिलाना गलत बात नहीं है बेटा, अच्छी बात है। चाहे से काम अगर दूसरों की दृष्टि में हो सकता है कि वो गलत हो, लेकिन वो गलत नहीं है। जब उसकी डिमांड मुझसे पढ़ने की है तो जबरदस्ती क्यों रोका जा रहा है, क्यों नहीं बताया जा रहा उसे? तो आप परवाह नहीं करें इस बात की, और बेटा जिसको जो चाहिए उसको वो चीज जरूर दिलाने में हेल्प करें, सबको ये बात जरूर बताएं। ठीक है बच्चे, अब यहां से देखिए, my friends along with me, इसका राइट आंसर क्या होगा? यहां पर अलोंग विद आ गया, अलोंग विद के बाद अलोंग विद का ऑब्जेक्ट है तो ये मी ऑब्जेक्ट ही तो है, और यहां पर सब्जेक्ट कौन सा है? माय फ्रेंड सब्जेक्ट है। अब माय फ्रेंड्स अगर सब्जेक्ट है तो एक दोस्त की तो बात नहीं चल रही, एक से ज्यादा दोस्तों की बात चल रही है, तो यहां पर राइट आंसर क्या होना है? यहां पर राइट आंसर होना है मुकेम्बा खुश हुआ, और राइट आंसर क्या हुआ बेटा? हैव यहां पर राइट आंसर हुआ है। करेक्ट आंसर क्या हुआ है यहां पर? Have is right answer, have बिल्कुल करेक्ट आंसर है। करेक्ट आंसर आपका हैव होगा, क्योंकि इसका सब्जेक्ट आपका ये रहा, क्योंकि आपका सब्जेक्ट इसमें ये रहा। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी से जल्दी से, बिल्कुल बिल्कुल answer will be have in this question. बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात बेटा, बहुत अच्छी बात, शाबाश। अब मैं चेंज करता हूं इस मामले को आगे की तरफ, आ जाओ आ जाओ जल्दी से आ जाओ। ये लो, अब आपके साथ चीजें आती है मैनी, एक तो आएगा मैनी, एक आएगा मैनी ए या एन, एक आएगा मच, मच। अब देखो यहां पर इसका क्या खेल है, मैनी हमेशा मैनी के साथ क्या आएगा? प्लूरल, प्लूरल। तो इसके साथ वर्ब भी कैसी आएगी? प्लूरल। वर्ब भी कैसी आएगी इसके साथ? प्लूरल आएगी बच्चे, क्या आएगी? प्लूरल। मैनी ए या एन, इसके साथ सिंगुलर वर्ड आएगा, सिंगुलर आएगा, ठीक है। तो फिर इसके साथ वर्ब भी कैसी आएगी? वर्ब भी इसके साथ सिंगुलर आएगी। अभी एग्जाम्पल से बताऊंगा कैसे आएगी। मच आया है, मच क्या होता है? अनकाउंटेबल, और अनकाउंटेबल के साथ वर्ब कौन सी आती है? सिंगुलर। अब यहां पर मेरी बात सुनो, मैनी का मतलब होता है कहीं, जब मैनी का मतलब होता ही कहीं है, इसका मतलब ज्यादा की बात करेगा, ज्यादा की बात करेगा, क्योंकि मैनी कहीं। अब मेरी बात सुनो, ये तो हो ही नहीं सकता कि ऐसे लिख जाए मैनी बॉय ये तो गलत है, क्योंकि जब मैनी बोल रहे हो भाई साहब तो इधर बॉय काहे बोल रहे हो? जब मैनी का मतलब कहीं होता है तो आगे कहीं लिखो तो सही, आपने तो एक ही लिखा है, तो हम लिखेंगे मैनी बॉयज, अब सही है। और जब मैंने मैनी बॉयज लिख ही दिया, अब मैं आपसे कहूं कि यहां पर मैं वॉज करूंगा या वर करूंगा रे? यहां मैं वॉज करूंगा या वर करूंगा? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, यहां मैं वॉज करूंगा या वर करूंगा? फटाफट चेप दो भाई यहां पर। मैनी बॉयज, तो ज्यादा की बात चल रही है तो वर आंसर होगा। पर अगर ये क्वेश्चन मैं ऐसे लिख दूं, कैसे? मैनी ए बॉय या बॉयज, ठीक है। अब मैंने लिखा कि वॉज आएगा या वर आएगा, अब बताओ आंसर क्या होगा। सबसे पहले तो ये चेक करें कि बॉय आएगा या बॉयज आएगा, क्योंकि लिखा हुआ है मैनी ए, तो ए का मतलब होता है एक, क्या होता है बच्चे? एक। जब मैनी ए, ए का मतलब होता है एक, तो यहां से जब एक की ही बात चल रही है तो यहां से बॉय और बॉयज में से आंसर क्या होगा बच्चे? बॉयज तो हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि एक के बाद तो, तो एक ही आता है, तो एक के बाद आएगा तो क्या आएगा यहां पर? बॉय, अकेला बॉय ही आएगा। और जब एक ही लड़के की बात चल रही है तो फिर यहां पर भी आंसर वॉज होगा, वर आंसर नहीं होगा। यहां पर भी तो आंसर वॉज होगा, वर आंसर थोड़ी होगा, नहीं होगा आंसर। आगे बात समझिए, यहां पर वॉज करेक्ट आंसर, बिल्कुल डिट्टो सही आंसर है। यहां तक की बात समझ में आ गई तो एक बार थम के सेंड करके मुझे बता दे कि सर बिल्कुल आपकी मेहनत हमारे समझ आ रही है, क्योंकि मेरी मेरी मेहनत बेटा जब तक आपके समझ में नहीं आएगी फिर फिर दिल टूटने जैसी बात हो जाएगी। मेरे दोस्तों इस बात को अपने दिमाग में बिठा कर रखें कि मेरा रात अगर तुम ये ये रात को, काली रात को अगर तुम मेरा साथ दे रहे हो तो ये मेरा कर्तव्य है कि हर चीज आपके समझ में आए। बिल्कुल वो गलत आंसर जा रहे हैं, कोई बात नहीं है, जाने दीजिए, बिल्कुल जाने दीजिए, लेकिन यहां से यहां से सीख कर कुछ जाना है। चलो जी अब बढ़ते हैं आगे, आ जाओ, अब बढ़ते हैं आगे। यहां पर देखिए मैंने लिखा है मच मच स्टूडेंट्स इज या आर प्रेजेंट टुडे। बताओ इस सेंटेंस में क्या गलती है भाई, क्या मिस्टेक है इस सेंटेंस में? बहुत अच्छी बात, इसका आंसर दीजिए। तो बहुत सारों के तो मामला समझ में आ गया और बहुत सारों के धुआं ही नहीं लग रहा। बताओ आंसर क्या आएगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, उम्दा प्रदर्शन, बेहतरीन बेहतरीन, बेहतर से बेहतरीन बनने की कोशिश चलती रहनी चाहिए, चलती रहनी चाहिए बेटा। चलिए चलिए, शाबाश बच्चे। सर नींद आ रही है, अरे नींद को डाल दो जेब में, मुझे पता था इज आएगा, इज आएगा, इज आएगा, पता था मुझे भाई, पता था।
सर मैं बीमार थी आजकल, okay okay okay, sorry for that. अब यहां से देखिए ये क्वेश्चन ही गलत है, क्योंकि सर मच के बाद तो अनकाउंटेबल आना चाहिए और तुम लोगों को यही पता नहीं चला, अनकाउंटेबल आना चाहिए भाई। यहां पर तो मैंने ये काउंटेबल कर दिया, क्योंकि स्टूडेंट को तो आप गिन सकते हो, एक दो तीन चार बार गिन सकते हो, तो ये तो क्वेश्चन ही गलत हो गया। अरे ध्यान किधर है, तेरा क्वेश्चन इधर है। फिर यहां पर देखिए मच के बाद ऐसे हो सकता था, मच मिल्क आ जाता, वाटर आ जाता, गोल्ड आ जाता, सिल्वर आ जाता, है ना बेटा, टी आ जाता, घी आ जाता, छाछ आ जाती, कोई ना कोई अनकाउंटेबल आता तो सही है। इन काली रातों में इस भाई का मैं एक बार ये कमेंट पढ़ना चाहूंगा बेटा, ऐसी शायरी मुझे नहीं आती इसलिए तुम लिखकर भेज दो, मैं बोल दूंगा, ये मेरा वीक पॉइंट है। इन काली रातों में पढ़ लो मित्रों, आने वाली है सफलता के प्रकाश में जगमगा जाएगी। वाह भाई वाह, इन काली रातों में पढ़ लो मित्रों, आने वाली सफलता के प्रकाश से जगमगा जाएगी, जिंदगी जगमगा जाएगी बेटा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना भाई। किसी का मूड होता है भेज देना बेटा, बोर होने लगे या फिर नींद से आने लगे, एक अच्छा सा कोटेशन सेंड कर दे, उसको मैं धमाकेदार तरीके से बोलूंगा आपके सामने, परवाह नहीं करें आप। चलिए तो बात समझ में आ गई, यहां पर गड़बड़ा गए, सबका मामला गड़बड़ा गया भाई। अरे स्टूडेंट से तो यहां पर आएगा मैनी, और अगर यहां पर मैनी आ गया तो फिर आंसर होगा आर, हटा सावन की घटा। आ गई बात समझ, इधर आजा, इधर आजा। इसके बाद यहां देख बच्चे, मच मिल्क क्या लिखा है, मच मिल्क वॉज या वॉज या वर वेस्टेड इन द फंक्शन। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? अब एक बार जल्दी से सर की जी बिल्कुल योगेंद्र सर जी, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, आप कितना पाना चाहते हैं वो आपकी मेहनत पे डिपेंड करता है। यूं ही नहीं पूछ गए लोग, यूं ही हम भगत सिंह को याद नहीं करते हैं, उनके कारनामों से वो इंसान याद किया जाता है। बिल्कुल, चलिए बेटा चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चे शाबाश। अरे जब भी नींद आने लगी अपने घर वालों का चेहरा नजर देख लेना बेटा, वहां पर आस पड़ोस मोहल्ले वालों के कमेंट याद कर लेना यार। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जो अलग तरीके से करता है इतिहास उसी का बनता है, इस बात का ध्यान रखना बेटा। आज यहां पर अगर रात पे क्लास ले रहे हैं तो कुछ अच्छी सुबह होगी, दिल खुश होगा कि कुछ ना कुछ मिला है भाई, कुछ ना कुछ पक्का मिला है यहां से। मच मिल्क, तो मिल्क क्या हुआ आपका, अनकाउंटेबल हुआ, और अनकाउंटेबल अगर हुआ तो अनकाउंटेबल को हमेशा क्या माना जाता है, अनकाउंटेबल को हमेशा ही सिंगुलर माना जाता है। क्या माना जाता है, हमेशा ही सिंगुलर माना जाता है। तो यहां से राइट आंसर क्या होगा जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया, वॉज आंसर होगा, वर आंसर नहीं होगा। बात समझ में आ गई क्यों? बहुत अच्छी बात, बहुत बढ़िया। इंदौरिया जी लेट आए हैं आज शायद, मुझे लग रहा है। प्रियंका जी आप भी आ जाओ बेटा, आ जाओ। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। अरे कभी 200 भी होंगे पूरे, घबराते काई को। चलो जी, तो बात समझ आ गई। यहां पर आगे बढ़े, आगे बढ़े। अब डन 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 यहां तक की बात, आ जाओ। फिर देखिए यहां से a number of, a number of, a large number of, मैं ऐसे नहीं लिखूं इसको क्योंकि इसमें जगह कम पड़ जाएगी मेरे, तो मैं इसको दूसरे स्टाइल में लिखता हूं। A number of, a large number of, a great number of, a variety of, the number of, the large number of, the great number of, the variety of. बहुत अच्छी बात बेटा, बहुत अच्छी बात। ये भाई साहब किसका लव सक्सेस करा रहा है भाई, ये कौन है? कश्मा। अपनों से दूर रहकर पढ़ना बहुत मुश्किल है, पर आज नहीं तो कल जरूर सक्सेस होंगे। लव यू माय बेबी। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया बात, बहुत बढ़िया बात, शाबाश कतई जहर। अरे क्लास चलेगी जब तक हम चाहेंगे यार, परवाह करने की क्या जरूरत है। बहुत अच्छी बात है यहां से। चलो जी चलो बेटा, आ जाओ आ जाओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। अब इसका कंसेप्ट तैयार कर लेते हैं यहां से। सो सर जी सो जाए क्या? अरे ना संजू एके सो जाए तो कल से फिर क्लास ही नहीं मिलेगी। मैं पीट पीट के पढ़ाऊंगा एक एक को, एक एक के। अभी रुक जाओ तुम, तुम आज ये मान के चलो तुम्हारे घर पे कॉल करूंगा सभी के। एडिटर साहब फोन लगाओ, ये जो जो जा रहा है ना कि मम्मी को बोल दो तीन दिन खाना नहीं देगी इनको, अपने आप अक्कल ठिकाने आ जाएगी। पढ़ते नहीं है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, अब यहां से देखिए, इनके बाद क्या होता है बेटा, इनके बाद हमेशा देखना नाउन या प्रोनाउन, नाउन या प्रोनाउन तो क्या आएगा, प्लूरल आएगा, और वर्ब भी कैसी आएगी, वर्ब भी प्लूरल आएगी, ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर थोड़ा सा उलटफेर होगा, थोड़ा सा उलटफेर होगा बेटा ना, बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल यहाँ से देखिए, नाउन या प्रोनाउन तो प्लूरल आएगा, बिल्कुल सेम है, कोई भी आपत्ति नहीं है यहाँ पर, लेकिन वर्ब में आपत्ति है यहाँ पर। वर्ब इनके साथ कैसी आएगी? सिंगुलर वर्ब आएगी बच्चे, सिंगुलर वर्ब आएगी। बस यही चीज ध्यान रखनी है कि वर्ब इनके साथ सिंगुलर आएगी, और कुछ हो या नहीं हो, वर्ब इनके साथ सिंगुलर वर्ब आएगी। बहुत बढ़िया बेटा, आ जाओ जल्दी से। आकांक्षा जी आप लेट होते ना, उसी के चक्कर में आज 200 नहीं हुए, वरना आज 500 क्लास जाती है अपनी। तुम सभी एक टाइम पे क्यों नहीं आते यार? प्लीज प्लीज आप टाइम पे आया करें, क्योंकि तुम नहीं समझ रहे हो ये मेरा संघर्ष चल रहा है बच्चे। जिस तरह से तुम लड़ रहे हो किसी के लिए, मैं भी लड़ रहा हूं किसी के लिए। हाँ जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा, शाबाश। चलिए अब इसका कंसेप्ट कंप्लीट कर लेते हैं। तो a number of आए, a large number of आए, a great number of आए, a variety of आए। तो नाउन या प्रोनाउन प्लूरल आता है, लेकिन वर्ब हमेशा प्लूरल आती है, दोनों ही प्लूरल है इधर को। और यहां पर देखिए the number of आए, the large number of आए, the great number of आए और the variety of आए। तो यहां अगर देखा जाए तो नाउन या प्रोनाउन तो प्लूरल ही होता है, लेकिन वर्ब यहां पर सिंगुलर होती है। और अगर आपके दिमाग में यह बात बसी हुई है तो यहां सुन ले, यहां वर्ब प्लूरल है और यहां वर्ब सिंगुलर है। और यहां पर डिफरेंस केवल मात्र इतना सा है कि यहां पर ए आ रहा है, ए आ रहा है, ए और ए, और यहां पर the, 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 the मतलब एक ही गुस्सा, एक ही गुस्सा दे, एक ही थप्पड़ दे, और उधर ए, तो वहां मामला गड़बड़ है, वहां मामला क्या है, गड़बड़ है। ठीक है, अब बारी आती है इनके एग्जाम्पल की। ठीक है, इनके एग्जाम्पल की बारी आती है। अब यहां से देखिए, यहां से देखिए, मैंने लिखा है a number of, a number of the girls, a number of the girls is या are writing, writing on the blackboard. ओ भाई साहब लिखने में नहीं आ रहा, ऑन द ब्लैक बोर्ड। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अरे भाई ये कौन सी लैंग्वेज लिखो है, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आया। Hello Mukesh Meena ji, how are you? चलो जी आ जाओ। इसका राइट आंसर क्या हो गया? करेक्ट आंसर बताएं। आर मेरे पास जवाब आने लगे हैं मेरे स्टूडेंट्स के, बिल्कुल सही बात है, आर आंसर आने चाहिए, आर आंसर आने ही चाहिए। तो यहां पर करेक्ट आंसर अपना आर ही होगा। क्यों हुआ? क्योंकि a number of the girls, R answer बिल्कुल करेक्ट है।
क्योंकि यहाँ ए नंबर ऑफ के साथ जुगाड़ शिफ्ट हुआ है। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मैं इस क्वेश्चन को ऐसे लिख दूं, कैसे, the number of, the number of the girls, क्या लिखा मैंने, the number of the girls is या आर, इज या are writing, writing on the, on the black board. अब बताओ ब्लैक बोर्ड, तो अब बताओ आंसर क्या हो जाएगा इसका, जल्दी से बताओ रे, अब आंसर क्या हो जाएगा। जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया। फिर यहाँ पे लिखा मैंने a large number of, a large number of, क्या लिखा मैंने, a large, a large number of students have been selected. और अगर इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा बदल दूं, क्लास तो बेटा अब चलती रहेगी, क्लास का क्या है, हम चलाते रहेंगे जब तक अपना टॉपिक चल रहा है, जब तक मामला चल रहा है। The large number of the students been selected, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा, फटाफट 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 इसका आंसर दे दे, फटाफट फटाफट आंसर दे दे, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर दे दे, लेकिन फटाफट फटाफट आंसर दे दे बेटा। बहुत अच्छी बात यहां से निकल के आई है अपने सामने, लार्ज नंबर ऑफ आया है, बहुत बढ़िया बात है। वाराणसी यूपी बनी हुई है, ओहो हो, thank you, thank you so much. तो यहां से हम देखेंगे, यहां से बिल्कुल हम इस चीज को देखने की कोशिश करेंगे कि यहां a large number of the students has have been selected and the second one is that the large number of the students has have been selected. अब यहां आपको यह बताना है कि कौन सा आंसर करेक्ट होगा, कौन से में तो सिंगुलर वर्ब आएगी और कौन से में प्लूरल वर्ब आएगी। तो यहां जब मैं देखूंगा तो यहां पर फर्स्ट में सबसे पहले लिखा हुआ है अ नंबर ऑफ, तो ए नंबर ऑफ जब यहां पे लिखा हुआ है तो ए नंबर ऑफ के अकॉर्डिंग वर्ब कौन सी आनी चाहिए, अ नंबर ऑफ के अकॉर्डिंग वर्ब आनी चाहिए आपकी plural. So in the first question we have to use, we have to use plural verb and have will be right answer for the question. And in the second question the large number of the students, it means that the large here one is there, so we have to use has, singular verb यहां पर हमें यूज करना होगा और हैज ही मेरा यहां पर राइट आंसर होगा, हैज ही मेरा यहां पर राइट आंसर होगा। यहां तक की बात आपके समझ में आई या नहीं आई, फटाफट चेप दो, फटाफट फटाफट, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी।
चलिए बेटा, बहुत बढ़िया, बेहतरीन। तो यहाँ तक की बात आपके समझ में आई, अब मैं चलता हूँ आगे की तरफ़। कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है कि कोई ना कोई कोई ना कहीं एंड से कहीं ना कहीं चीज़ें क्या होती है, दो चीज़ें पहले समझा देता हूँ, उसके बाद मैं पढ़ाने की कोशिश करूँगा। कई बार क्या होगा कि दो चीज़ें मिलकर एक चीज़ बनाती है। कई बार क्या होगा बच्चे, दो चीज़ें मिलकर एक ही चीज़ बनाती है, और जब दो चीज़ें मिलकर एक ही चीज़ बनाती है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर ही आती है। वर्ब हमेशा कैसी आती है? वर्ब हमेशा सिंगुलर ही आती है, लेकिन कब? जब चीज़ें दो हो, बट दोनों की दोनों चीज़ें मिलकर आपकी कितनी चीज़ें बनाए, एक ही चीज़ बनाए। अगर मैं यहाँ पर यह चीज़ लिखता हूँ, अगर मैं यहाँ पर एक चीज़ लिख देता हूँ कौन सी, कि जैसे मैंने लिखा राम, राम के बाद लिखा मैंने एंड, और यहाँ पे लिखा मैंने मोहन, और फिर मैंने यहाँ लिखा इज़ या आर, तो यहाँ से तो आप बखूबी समझ गए होंगे और बेहतर तरीके से आप समझने की कोशिश भी कर रहे होंगे कि सर यहाँ पर तो एक राम है और यहाँ पर एक मोहन है और एक और एक कितने हैं, दो है। जब यहाँ पर एक और एक दो है, इसका मतलब यहाँ पर तो मामला आर ही होना है, है ना, आर ही होना है, और क्या होगा, यही होगा। लेकिन लेकिन यहाँ पर एक चीज देखनी है, यहाँ पर एक चीज और देखनी है कि जब दो चीजें मिलकर एक चीज बनाए तो फिर वर्ब सिंगुलर आएगी। जैसे मान लीजिए, अब समझना यहाँ से, ठीक है, समझना यहाँ से, आप बाजार से प्याज लेकर आए, टमाटर लेके आए, आलू लेके आए, हरी मिर्च लेके आए, धनिया लेकर आया, मिर्ची लेकर आए, नमक लेकर आए, जीरा लेके आए, अदरक लेकर आए, ये सारी की सारी चीजें आप बाजार से खरीदे। कितनी चीजें खरीदे भाई साहब, इतनी सारी। लेकिन यहाँ पर एक ही चीज बनेगी जब सबको डाल दोगे, केवल मात्र कितनी चीज बनेगी, एक, जो किस नाम से जानी गई, सब्जी के नाम से जानी गई। जब इतनी सारी चीजें थी और फिर जब सबको तुमने एक बना दिया तो वो पूरी मिलाकर सब्जी बनी है। तो इसका मतलब यहाँ पर ये सिंगुलर वर्ब का यूज हुआ है, सिंगुलर वर्ब का यूज होगा यहाँ पर। वैसे ही कुछ चीजें मेरे पास है आप लोगों के लिए जो मैं बताने की कोशिश करूँगा यहाँ पर, जल्दी से आ जाए। सबसे पहले यहाँ पे लिखा मैंने bread and butter, fish and rice, fish and curry, slow and steady, horse and carriage, age and experience, crown and glory, ठीक है, hammer and sickle, truth and honesty. अब देखो मेरी बात शांति से, ये सारे दो जरूर दिख रहे हैं लेकिन सबके सब एक है। जैसे दाल एंड बाटी, तो दाल बाटी मिलकर ही तो एक चीज बनेगी, दाल बाटी मिलकर ही तो एक चीज बनेगी ना। आलू छोले, तो आलू छोले सब्जी एक ही है, छोले कुलचे ये भी एक ही है। तो बेटा जैसे हम कहते हैं जैसे इडली सांभर, तो इडली है और सांभर है लेकिन दोनों एक है। दाल बाटी चूरमा चीजें तीन है लेकिन मिलकर एक ही बनेगी, मिलकर क्या बनेगी, एक ही बनेगी। तो बात समझ में आ गई यहां तक कि इन सब के साथ जब एक यूनिटी में यूज होगा तो इनके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाएगा। कौन सी वर्ब का? सिंगुलर वर्ब का। चलिए जी बेटा, टाइम एंड टाइट बेटा इसमें नहीं आएगा। हाँ, फिश को चावल के साथ खाते हैं साउथ में, सारा मैं ईज कर दो, वाह बढ़िया वाह। ऐसा मत तू तो 200 की गारंटी दे रहा तेरा बच्चे है, तेरे तो झापट पड़ेगी अभी इधर। अब यहां से क्वेश्चन, इसके एग्जाम्पल दे देता हूं मैं। Bread and bread and butter my favourite dish, बताओ आंसर क्या आएगा? स्लो एंड स्टडी विन या विंस द रेस, बताओ क्या आएगा? चेपे जाओ तुम मुझे आंसर, मैं बढ़ता जा रहा हूं आगे। पार्थ चलाओ बाण, मैं तुम्हारा सारथी हूं, और कहूं हमला तो बोल दो भाई साहब। आ जाओ यहां पर, आगे आ जाओ। फिर देखो यहां पर एज एंड एक्सपीरियंस ब्रिंग या ब्रिंग्स विजडम, ब्रिंग या ब्रिंग्स विजडम। और एक बात ध्यान से सुन ले, जागरण क्लास हर सब्जेक्ट की लगेगी और हर एक दिन छोड़ के एक दिन जागरण क्लास होगा, चाहे अलग-अलग सब्जेक्ट का ही हो, सभी सब्जेक्ट में आना है। जब भी अपने को सिलेबस कंप्लीट करने के बाद में दो ढाई हजार क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट लगाना है। इस बात को अपने कानों में अच्छे से सुन ले बेटा। सोते हुए भी सपने देखना है, आंखें खुली रख के, बंद करके नहीं। चलो आ जाओ।
Horse and carriage is या are ready to go. बताओ आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी जब आंसर चेप दो इन सभी के, मैं वेट कर रहा हूं जस्ट। थोड़ा सा पानी लाइए सर। ठीक है, नीडेड टू राइट। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, उम्दा प्रदर्शन, बहुत अच्छी बात है। आंसर्स आप सभी के लगभग लगभग मेरे पास आ चुके हैं, कोई भी परवाह करने की कोई भी जरूरत नहीं है, किसी भी कंडीशन की परवाह करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सटीकता के साथ आंसर आए हैं, मतलब आपकी तैयारी अच्छी है, बस थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है, इसके बाद सब मामला ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। आरती करेंगे सुबह तो अपन। ओ, पहली बार 100 से नीचे गए हैं हम इस CLASS में, लगभग लगभग डेढ़ घंटे से ऊपर CLASS चलती हुई और पहली बार हम 98, 99 पे आए। ऐसे CLASS चलेगी तो जल्दी खत्म हो जाएगी, ध्यान रखना इस बात का। इसका पार्ट 2 लाना पड़ जाएगा मुझे, नहीं पूरा जागरण करूंगा आज। चलो जी चलो, तो यहां पर आंसर टिक कर लेते हैं। पहले का आंसर होगा यहां पर इज, दूसरे का आंसर होगा यहां पर विंस, तीसरे का आंसर होगा यहां पर क्या, ब्रिंग्स, और फिर आंसर क्या होगा यहां पर इज, और यहां पर आंसर क्या होगा आपका इज। आर गलत, आर गलत, ब्रिंग गलत, विन गलत, आर गलत। समझ आ गई बात? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए लिटरेचर भी पढ़ा देंगे, लिटरेचर भी पढ़ाएंगे, घबराए नहीं आप। इसके बाद फिर देखिए फायर एंड वाटर डू या डज नॉट मिक्स। अब बताओ यहां पर, यहां पर डू आएगा डज आएगा, थोड़ा दिमाग लगा लेना, थोड़ा माइंड लगाएगा, उसका आंसर सही चल जाएगा। सर आप तो ऐसे धमकी देते हो, अभी कहूंगा रुक जाओ तुम, रुक जाओ, तुम्हारे घर फोन करूंगा। इसका राइट आंसर तो भाई अब डू आएगा या डज आएगा? अगेन 100, बेहतरीन, बहुत बढ़िया, उम्दा प्रदर्शन, शानदार। चलिए चलिए, डू आएगा या डज आएगा, जल्दी से बताएं एक बार, जल्दी से, जितना जल्दी हो सके। डू आएगा। अब यहां पर यह इंपॉर्टेंट चीज समझने की बारी है, कि सर जब भी दो चीजें मिलकर, जब भी दो चीजें मिलकर, मैंने भी खाना नहीं खाया अभी तक, चिंता मत करो, मैं भी बारह बजे खाऊंगा आज खाना। किस बात का खाना भाई? सबसे पहले काम है पढ़ना, ये जिंदगी है। तो जब भी दो चीजें मिलकर एक चीज बनाए, जब भी दो चीजें मिलकर एक ही चीज बनाती है, तो उस कंडीशन में सिंगुलर वर्ब आती है। लेकिन यहां पर देखें, लेकिन यहां पर देखें, फायर एंड वाटर ये कभी एक हो ही नहीं सकते भाई। फायर अलग है, वाटर अलग है, दोनों को मिलाओगे कैसे? दाल चावल तो मिला लोगे, खा लोगे, मैं बना के डिश बन गई वो खाने की, तो कैसे आएगा? Is my favourite dish. Bread और बटर मिला के तुमने डिश बना लिया, तो फिर कैसे आएगा? ये बात भी सही है, लेकिन भाई ये थोड़ी ना होगा, ये तो फायर एंड वाटर, फायर अलग है, वाटर अलग है, दोनों अलग अलग चीजें हैं, तो भाई इसमें आंसर प्लूरल ही होगा, है ना। एक और देखना, एक घुमाने वाला और क्वेश्चन देता हूं, घुमाने वाला और क्वेश्चन देता हूं, है ना बेटा। चलिए आ जाए, अब आ जाओ यहाँ। कितने क्वेश्चन करवा दिए होंगे आज मैंने, ध्यान देना बात का, पूरे के पूरे बेटा आपको आज सौ के ऊपर क्वेश्चन करवा दिए मैंने। चलो यहां से देखो, यहां देखिए मैंने लिखा gold and silver, gold and silver is या आर प्रीसियस। अब इसमें बताओ क्या आएगा, इज आएगा या फिर आर आएगा? चेप दो फटाफट, है ना। अरे गलतियां हो रही है होने दो, गलतियां हो रही है बिल्कुल होने दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन एग्जाम में गलती नहीं होनी चाहिए। अगेन वन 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 वन, बहुत बढ़िया बात, बहुत बढ़िया बात बेटा। पांच सौ जाएंगे एक दिन, ऐसा भी आ जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं है। पांच सौ जाएंगे बच्चे, एक दिन ऐसा भी आएगा, आएगा वो दिन, क्योंकि मैं भरोसा करता हूं अपनी मेहनत पे, मेहनत इतनी करता हूं कि मेरी किस्मत को भी चकमा दे देगी, इस बात का ध्यान रखना बेटा। चलो जी चलो, आर आंसर आ गया, बहुत बढ़िया बात, क्योंकि तुम समझ गए, तुम ये समझ गए कि सर गोल्ड यानी सोना और सिल्वर यानी चांदी, इनके भाव ही अलग अलग है भाई, ये बिकता है अलग अलग भाव से है, तो फिर ये एक कैसे हो जाएंगे? तो ये अलग अलग है। तो ध्यान रखना है कि जो दो चीजें आई है वो सेपरेट है, दोनों मिलकर एक चीज बना रही है, दोनों ही अलग अलग है। Edupath Acharya Classes, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को आज इस संस्था को, इस एडुपथ को इतना सम्मान देने के लिए। बिल्कुल बिल्कुल, एडुपथ सफत सफलता की। आ जाओ, तो इज या आर करेक्ट हो गया यहां पर, आगे चले अब, बहुत अच्छी बात है। अब यहां से दूसरी चीज पे आ जाइए, नेक्स्ट पॉइंट पे आओ। अगर मान लो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, और यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी है, और ये किसका काम कर रही है? ये सब्जेक्ट बनने का काम कर रहे हैं, सब्जेक्ट। तो ये हमेशा कैसे बनेंगे? सिंगुलर सब्जेक्ट बनेंगे। कैसे बनेंगे? सिंगुलर। तो इनके साथ फिर वर्ब भी कैसी आएगी? इनके साथ वर्ब भी हमेशा सिंगुलर ही आएगी। क्या? इनके साथ हमेशा सिंगुलर ही वर्ब आएगी। बिल्कुल खुद को इतना परफेक्ट बनाओ कि जिसने भी आपको ठुकराया है एक दिन आपकी झलक देखने के लिए तरस जाए। सत्य वचन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो फिर बेटा ऐसी ही मेहनत करो, ठीक है। अब जैसे एग्जाम्पल दे देता हूं मैं यहाँ पे, टू स्विम इज या are a good thing exercise. To swim is या आर अ गुड एक्सरसाइज, है ना। अब इसका राइट आंसर क्या होगा? चेप दो जल्दी से, फटाफट फटाफट। यहां पर इज आएगा या यहां पर आर आएगा? जल्दी से इसका आंसर दे दें। फिर मैंने यहां पे लिखा स्विमिंग इज या are a good exercise for our body. लीजिए चिपकाओ इसको जल्दी से, क्या होगा इसका आंसर? चेप दो बेटा फटाफट। एज एज एज, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चे शाबाश। रामचरण जाट जी वेलकम है आप सभी का, वेलकम है वेलकम है। सुरेश भाई जी नमस्कार जी। चलिए तो यहां से आपके आंसर सब सब समझ में आ गया होगा कि यहां पर भी आंसर क्या होगा। ओ हो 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 हो, बहुत बढ़िया। तो यहां पर आंसर है इज और यहां पर आंसर है इज आर, दोनों ही जगह गलत हुआ। बात समझ आ गई, नो प्रॉब्लम। अब एक क्वेश्चन आप बताएंगे मुझे। मैंने यहां पे लिखा to swim and to dance is या आर गुड फॉर हेल्थ। इसका राइट आंसर बताए क्या होगा। यहां से करेक्ट आंसर बताए कि इज आएगा या फिर आर आएगा। दूसरा आंसर देख ले, स्विमिंग एंड डांसिंग, ये डी छोटा भी लिख सकता हूं मैं, है ना, छोटा ही आएगा, पर बड़ा लिखा है कि तुम्हारे आंखें फोड़ फोड़ के, फाड़ फाड़ के नहीं, फोड़ फोड़ के नहीं, फाड़ फाड़ के देखना है। अब यहां पर देखिए swimming and dancing are good for health.
बताए, इनका राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से चेप दो फटाफट। आर आर बिल्कुल सही। एक to swim to plus verb की फ़र्स्ट फॉर्म यहाँ है तो टू प्लस वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म यहाँ है तो एक एक कितने हो गए? दो। अब ये प्लूरल होएगी। बिल्कुल बिल्कुल, अब तो ये प्लूरल होएगी ना, है ना? सेकंड ग्रेड की बुक जल्दी लॉन्च हो रही है बेटा, दो तीन आज बात हो गई सर से। बिल्कुल तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया? आर हो गया। और यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया? आर हो गया। इस आंसर नहीं होगा यहाँ। राइट आंसर क्या होगा? आर होगा। बात समझ में आई या बात समझ में नहीं आई? चेप दो फटाफट जल्दी से। Sir please REET English language की टेस्ट सीरीज़ चलाएँ। टेस्ट सीरीज़ तो चलाएँगे बेटा, चला रहे हैं ना टेस्ट सीरीज़ में। कई सारे क्वेश्चंस उसमें करवाता तो हूँ भाई। बेटा मैं मेहनत केवल इसलिए नहीं करता कि नहीं, तुम समझो मेरी बात को। मैं सब चला दूँगा, सब। तुम्हारी गारंटी ली है मैंने बेटा, कहा है ना कि आपका सिलेबस कंप्लीट होगा या दो हज़ार क्वेश्चन करवाऊँगा तो फिर आप ट्रस्ट कीजिए। हाँ विष्णु जी आपकी सुन रहा हूँ बच्चे, सुन ली मैंने आपकी बात। मई के अंदर मैं आपका कंप्लीट सिलेबस करवा दूँगा, कंप्लीट मई में आप ट्रस्ट रखें, पूरे मई के अंदर मैं कंप्लीट सिलेबस करवा दूँगा। जून से मेरा यही काम होगा बस, रिवीजन और प्रैक्टिस, रिवीजन और प्रैक्टिस, क्रैश कोर्स चलवा दूँगा। तो दोनों में आर आ गया, ठीक बच्चे, दोनों में ही क्या आ गया? आर आ गया। चलो अब आ जाओ। हाँ सबकी सुन लिया, वीडियो के लिए पैराग्राफ भी। अब आ जाओ आगे। The plus, the plus adjective, the plus adjective क्या बनता है? प्लूरल नाउन बन जाता है। क्या बन जाता है? प्लूरल नाउन बन जाता है। ठीक है, तो फिर इसके साथ वर्ब भी कैसी आएगी? अब वर्ब भी प्लूरल आएगी। वर्ब भी कैसी आएगी? अब प्लूरल आएगी। अब मैं क्वेश्चन लिख देता हूं, जैसे मैंने लिखा द, द, द पुअर, अरे द पुअर कहां से करेंगे दादा, इधर देखो इधर, द रिच, अरे हेल्प या हेल्प्स द पुअर। बताओ जल्दी से राइट आंसर। कोई भी एडजेक्टिव, कोई भी एडजेक्टिव कभी भी, कभी भी क्या नहीं बन सकता? सब्जेक्ट। कोई भी एडजेक्टिव कभी भी क्या नहीं बन सकता? सब्जेक्ट नहीं बन सकता। और अगर उस एडजेक्टिव से पहले द लगा दे तो फिर वो क्या बन सकता है? सब्जेक्ट बन सकता है। जैसे पुअर, ये सब्जेक्ट नहीं बन सकता। Rich, old, young, wise, foolish, ये कभी भी सब्जेक्ट नहीं बन सकते। लेकिन अगर इनके आगे इनके आगे अगर आप द आर्टिकल लगा देंगे ना, द, अब ये प्लूरल बनेगा। मतलब दुनिया के सभी गरीबों की बात करी जा रही है यहाँ पर, दुनिया के सभी गरीबों की बात करी जा रही है यहाँ पर। अगर यहाँ पर द लगाऊँगा तो दुनिया के सभी अमीरों की बात करी जा रही है यहाँ पर, और अगर यहाँ पर भी द लगाऊँगा तो दुनिया के सभी बुड्ढों की बात करी जा रही है, और अगर यहाँ द लगा दूँगा तो दुनिया के सभी जवानों की बात करी जा रही है, और यहाँ पर अगर द लगा दूँगा तो सभी बुद्धिमान लोगों की, वाइज, वाइज है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर द लगा दूँगा तो दुनिया के सभी मूर्खों की बात करी जा रही है। इसका मतलब समझ में आ गई बात कि द लगने के बाद चीजें ऑलवेज टाइम के लिए प्लूरल हो जाती है, है ना, ऑलवेज टाइम के लिए क्या हो जाती है, प्लूरल हो जाती है। यहां तक की बात समझ में आ गई। तो यहां से देखिए द रिच यानी दुनिया के सभी अमीरों की बात चल रही है, तो ये प्लूरल हुआ, और अगर ये प्लूरल हुआ तो द रिच हेल्प या हेल्प्स द पुअर, तो आपको बताना है कि इन दोनों में से आंसर क्या आएगा, मैं हेल्प करूँ या फिर मैं हेल्प्स करूँ। सारी जाति को इंडिकेट करते हैं द लगाने के बाद, तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना है कि फिर चीज भी प्लूरल ही आएगी। बेटा फिर वॉइस नहीं आती ना, ऐसे कहते हैं स्टूडेंट्स की सर वॉइस नहीं आ रही है, फिर वॉइस नहीं आएगी तो आप तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंचेंगी, पढ़ेंगे कैसे आप? हाथ का तो कोई बात नहीं, आज आप आए, रात काली करी आपने, तो यहाँ से कुछ सीख के जाए, ये ऐसा मेरा मानना है। मैं केवल बड़ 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 नहीं करूँ, एक बार लगा के देख लेता हूँ, अगर आपको लगे आवाज़ आ रही है तो बता देना। अब मैं सुन लेता हूँ पहले, मेरे पास भी आवाज़ आती है कि नहीं आती। आवाज आ तो रही है भाई? आ रही है? ओके, वॉइस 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 पक्का आ रही है, कोई समस्या नहीं है। अरे तुम जब कोई समस्या नहीं थी तो इतने दो ढाई दो घंटे से कैसे हाथ में ले, तुम भाई साहब तुम थप्पड़ खाओगे सबके सब। शट अप, मजाक कर रहे हैं आप यार, इतनी देर से वॉइस आ रही थी फिर भी भाई तुम भी हद कर रहे हो। चलो कोई बात नहीं, अब आ जाओ, है जो है।
सर जी आज थकाने हो रही है, ऐसा लग रहा है सर आपकी तबीयत का भी ध्यान। बेटा कुछ चाहिए ना तो मेहनत करो यार, तुम आ जाओ इधर फटाफट। देखो अब बात समझ में आ गई यहां पर, तो ये एडजेक्टिव वाला कॉन्सेप्ट अपना क्लियर हुआ, ठीक है, करेक्ट हुआ यहां तक का मामला, कोई समस्या नहीं है जी हाँ। तो चलिए अब सेशन की शुरुआत करते हैं, फिर आगे से, फिर आगे से ऑनलाइन जहां पड़ी पड़ेगी, अब क्या करोगे तुम फिर। अब यहां से देखिए, अब बात कर रहा हूं मैं कलेक्टिव नाउन की। सर ये कलेक्टिव नाउन क्या होता है? कलेक्टिव नाउन का मतलब होता है जो किसी न किसी संग्रह से मिलकर बनता है। कलेक्टिव नाउन का बन, क्या मतलब होता है? जो किसी न किसी संग्रह से बनता है, दैट इज कलेक्टिव नाउन, वही आपका कलेक्टिव नाउन होता है। और जब वही आपका कलेक्टिव नाउन होता है तो ध्यान दे, जैसे मैंने लिखा आर्मी, मैंने लिखा टीम, मैंने लिखा फैमिली, मैंने लिखा गवर्नमेंट, मैंने लिखा कमिटी, मैंने लिखा कमीशन, मैंने लिखा असेंबली, मैंने लिखा क्राउड, मैंने लिखा मॉब, मैंने लिखा ज्यूरी। ये सबके सब कलेक्टिव नाउन है। सबके सब क्या है? कलेक्टिव नाउन है। जी हाँ, बहुत अच्छी बात है। चलो बच्चे आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। तो आर्मी हो गया, टीम हो गया, फैमिली हो गया, गवर्नमेंट हो गया, कमिटी हो गया, कमीशन हो गया, असेंबली हो गया, क्राउड हो गया, मॉब हो गया और आपका ज्यूरी हो गया। कलेक्टिव नाउन के साथ सिंगुलर वर्ब भी आती है और प्लूरल वर्ब भी आती है। ये लो, इनके साथ सिंगुलर वर्ब भी आती है और प्लूरल वर्ब भी आती है। सिंगुलर वर्ब कब आएगी? जब ये सिंगल यूनिट में काम करेंगे। सिंगल यूनिट, सिंगल यूनिट बोले तो सिंगल यूनिट का मतलब होता है सब एक साथ रहे, है ना, सब एक साथ रहें जब की बात है। प्यास लग रही है, पानी पीकर वापस आ। हाँ जी, हाँ जी, जाए जाए रवि सर की लाडो, जा पानी पिया, बहुत बढ़िया। चलो जी अब आ जाओ आगे। प्लूरल कब? जब ये डिवाइड होंगे। डिवाइड, डिवाइड का मतलब होता है अलग अलग, और इसका मतलब क्या होता है? यूनानिमस।
ठीक है, और इनका मतलब होता है एक मत। क्या होता है इसका मतलब? एक मत। अब मैं इसे समझा देता हूं कि कोई भी कलेक्टिव नाउन एक मत कब होता है। जैसे मान लीजिए ये क्लास है, इस क्लास में 20 स्टूडेंट्स है और 20 के 20 स्टूडेंट्स ने एक बात बोली, 20 के 20 स्टूडेंट्स ने केवल मात्र एक ही बात बोली है कि हम रवि सर से पढ़ेंगे इंग्लिश। तो पूरी की पूरी क्लास का एक ही मत रहा, पूरी की पूरी क्लास का एक ही मत रहा कि हम पढ़ेंगे रवि सर से। तो 20 लोगों का एक ही मत है, इसका मतलब ये एक मत है, इसका मतलब ये सिंगुलर है। अब ये दूसरी क्लास है 20 स्टूडेंट्स की, इसमें से 12-15 बोलते हैं पढ़ेंगे यस, और 5 बोलते हैं नो नहीं पढ़ेंगे। अब ये क्लास बट गई, और जब ये क्लास बट गई तो इसका मतलब अब ये मामला प्लूरल हो गया, क्योंकि जैसे ही चीजें बटेगी तो ज्यादा होगी। ये पेन है, अगर इस पेन को तोड़ दूंगा तो तोड़ते ही पहले बेटा क्या हो जाएगा? जी हाँ, तोड़ते ही पहले ही क्या, मैंने कहा था ना बच्चे खाना खा खू के आना रहे, केवल मैं ही भूखा रहूंगा जागरण, जागरण में बाद में खाऊंगा क्योंकि मैं करने वाला हूं, तुम सब गेस्ट हो, मैं होस्ट हूं। आई बात समझ? बिल्कुल बिल्कुल। चलिए आ जाओ। तो ये बात समझ में आ गई तो थंब का निशान सेंड कर दो कि एक मत क्या होता है और ज्यादा क्या होता है, जल्दी से बताएं फटाफट फटाफट। अरे सिद्धार्थ बेटा क्या कमेंट में नहीं पढ़ा यार, मैं क्यों होऊंगा? चलो आ जाओ जल्दी बताओ मुझे, तो इसका आंसर बता दो। तुम तो बहुत बोल रहे हो, तुम पिटोगे अब मेरे से, मुझे लग गया। चलिए डन डन डन। अब इसके एग्जाम्पल की बात कर लेता हूं, है ना, इसको तो हटा देता हूं क्योंकि ये तुम्हारे समझ में आएगी। अब मैं इसके एग्जाम्पल की बात कर लेता हूं। The committee was या were divided to elect chairman.
To elect the chairman. अब मुझे ये बताओ कि यहाँ द कमिटी के साथ क्या आएगा? ये टेली पे नहीं है, ये कहाँ अवेलेबल है मैं बताऊँगा, है ना, वहाँ जाना चुपचाप मिल जाएगा। द कमिटी लिखा हुआ है, अब इसका एक और सेंटेंस लिख देता हूँ मैं यहाँ पर। द कमिटी वॉज या वर डिवाइडेड, आ डिवाइडेड तो पहले लिख दिया भाई, टू इलेक्ट द चेयरमैन। लो जी, इसका आंसर क्या होगा? अब जल्दी से सभी के आंसर दे दे, जल्दी से सभी के आंसर दे दे मुझे, ताकि मैं समझ जाऊँ। बहुत बेटा बेटा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बस थोड़ी सी देर की और बात है, सारा मामला सेट हो गया इसके बाद। कतई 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 कतई। हाँ चलिए, तो पहले का आंसर क्या होगा? फर्स्ट का आंसर देखो, पहले के अंदर आंसर मेरा होगा वर। क्यों? क्योंकि ये जो कमेटी थी ना वो डिवाइड हो गई, और कमेटी अगर बट गई तो फिर तो मामला प्लूरल ही होगा। और यहाँ पर जो ये कमेटी है, यहाँ पर ये कमेटी आपकी क्या है, सिंगुलर है, क्योंकि ये एक मत है। ये वर्ड आ गया तो ये क्या हुआ, एक मत हुआ, तो ये एक मत है तो फिर आंसर वो होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है बच्चे। अब बताओ इसमें कोई आपत्ति है किसी को? किसी भी तरह की आपत्ति हो तो बता दे। आज तो मैं सारी आपत्तियाँ सोल्व कर दूँगा तुम लोगों की, पर जब क्वेश्चन कराऊँगा ना, जब बीच में जो बोल गया ना, फिर देख लेना। कम्युनिटी डिवाइड हो चुकी है, सही बात है, ठीक है। अब यहाँ से फिर देखिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हिंदी मत करना, ट्रांसलेट मत करना, आंसर देना। मोर देन वन गर्ल, फिर मैंने लिखा मोर देन टू गर्ल्स, फिर मैंने लिखा more girls than one. अब मैं आपसे कहूं कि बताओ यहां वोज या वर में से क्या आएगा, यहां पर वोज या वर में से क्या आएगा, और यहां पर वोज या वर में से क्या आएगा। जल्दी से बता दो राइट आंसर क्या है, फटाफट बता दो, hand to hand. Good night सभी को। सोनू जी क्या बात हो गई, जागरण में मतलब 11 बजे के बाद जागरण बंद हो जाना चाहिए, तुम्हारी जागरण क्लास 8 बजे से शुरू होनी चाहिए थी। सर नेट खत्म हो गया, कहा था भाई नेट बचा के रखना, फिर भी नहीं सुनते तो मैं ही क्या करूं भाई। एडजेक्टिव की कोमल जी फोर्थ क्लास यूट्यूब ने ब्लॉक कर दी, यूट्यूब ने उसको प्राइवेट कर दिया, उसको मैसेज कर दिए हैं यूट्यूब वाली कंपनी को। अब वो कब उनको पब्लिक करेगी उनके ऊपर डिपेंड है, वरना हम दोबारा पढ़ाएंगे इसे। ओके ओके सोनू जी जाइए सोइए आप। चलिए यहां डायरेक्ट नाउन को देखिए, मोर देन वन गर्ल, तो यहां पर केवल हिंदी मत करना कि मोर देन वन गर्ल, गड़बड़ हो जाएगा मामला। बेटा बहुत अच्छी बात है, आप धन्यवाद दे रहे हैं, थैंक यू सो मच, लेकिन बेटा धन्यवाद के साथ साथ प्लीज इस पे भी ध्यान दे, क्योंकि ये छोटा सा चैनल है और ये आपके सपोर्ट के बिना मैं केवल यहाँ पढ़ा सकता हूँ अच्छा सच्चा। मैं नहीं जानता कि सीकर में कौन है क्या है, मुझे पता नहीं है, कोटा बारह मुझे नहीं मालूम, मैं किसी को नहीं जानता, मैं तो आपको भी नहीं, आपके केवल नाम जानता हूँ यहाँ पे बस। तो मुझे नहीं पता कि कैसे क्या हो क्या नहीं हो। जहाँ जब पढ़ाया बहुत बच्चे पढ़ाए, लेकिन अब फिर नया सेटअप सब कुछ, तो सब कुछ जीरो से शुरू कर। तो आपकी हल्की सी एक सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी कि आप मन से देखो, दुखी होकर मत करना, क्योंकि दुखी होकर करोगे तो वो काम नहीं है। मन से जितना सपोर्ट कर सके उतना स्प्रेड करें चैनल को, आपकी हर सोशल साइट के ऊपर आपके दोस्तों के बीच जरूर बचाए। एक बड़ा चैनल बने, ज्यादा बच्चे हो, आने का मजा आएगा, कोई बात नहीं। तो यहां पर गर्ल के हिसाब से वोज आ गया और यहां पर गर्ल्स के हिसाब से वर आ गया और यहां पर गर्ल्स के हिसाब से भी वर आ गया। एडिशनल को अभी तो यार माना नहीं था, अभी तो लास्ट टाइम तो माना था। नींद से आने लग गई मुझको भी, पर आ जाओ, थकना मना है। तो यहां तक की बात डन हो गई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब आ जाओ आगे की कहानी पे। कई बार क्या होगा, प्लूरल अमाउंट होता है या फिर प्लूरल डिस्टेंस होती है।
लेकिन सिंगल यूनिट को प्रेजेंट करती है। सिंगल यूनिट में सिंगल यूनिट को प्रेजेंट करती है, इसीलिए उसके साथ वर्ब कौन सी आती है, इसीलिए उसके साथ सिंगुलर वर्ब आती है। कौन सी वर्ब आती है बच्चे? सिंगुलर वर्ब आती है। जैसे 500 रुपीज इज या are enough for him. Fifty thousand rupees, fifty, fifty thousand rupees is या आर गुड सैलरी। ठीक है, इसके बाद five kilometres, five kilometres is या are a long distance to walk, to walk. अब बताइए यहाँ पर सर हमारे पढ़ा रहे हो आपका ऐसे करते भाई, क्या लिखे हो सुरेश सैनी जी को समझ नहीं आया। सर हमें पढ़ा रहे हैं, पता नहीं यार सुरेश भाई क्या कह रहे हैं। विक्रम कुमार जी टू एम वाली क्लास याद आ गई। जी हाँ बिल्कुल, High Court LDC के अंदर दो बज के पंद्रह मिनट तक क्लास चली थी। आठ बजे से, आठ बजे से वो क्लास शुरू हुई थी और आठ बजे से स्टार्ट होकर वो क्लास चली थी सुबह के दो बज के पंद्रह मिनट तक। वो एग्जाम के पास का टाइम है, वो ऐसी क्लासेस यहाँ पर भी आएंगे। अभी हम मेहनत कर रहे हैं बेटा, ये स्ट्रगल जोन चल रहा है अपना। मात्र दस पंद्रह, मात्र सौ दो सौ पाँच सौ सब्सक्राइबर्स है इस चैनल पे, हालांकि वॉचिंग तो बहुत है उसके हिसाब से तो, लेकिन फिर भी बच्चे मेहनत करनी पड़ेगी तभी एक बड़ा चैनल बनेगा। अच्छे से पढ़ाएंगे, बहुत बढ़िया। सर जी नेट खत्म हो गया तो रवि सर की लाडो, अब नेट रवि सर कहाँ से देंगे बता। ओहो हाँ जी कांता कौर जी, जो भी स्टूडेंट्स है जिन्होंने खाना भी नहीं बनाया है वो तो खाना बना ही ले भाई जाके, कोई बात नहीं है, क्योंकि कब बनाओगे कब खाओगे, कल का शेड्यूल बिगड़ जाएगा ना, कल का शेड्यूल बिगड़ जाएगा, इसलिए।
तो राइट आंसर क्या होगा? हाँ बारह बजे बंद कर देंगे क्लास को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बारह बजे तक बेटा मैटर भी खत्म हो जाएगा अपना सारा ही, सारा टॉपिक ही फिनिश हो जाएगा बारह बजे तक तो। बारह बजे तो ऑफ कर दूंगा मैं क्लास, अगर आप एडजस्ट कर सकें तो बिल्कुल जब तक कर लें। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगी? बारह बज के एक मिनट, सुबह हो जाएगी ना फिर तो खत्म कहानी। अब यहां पर राइट आएगा इज, यहां पर क्या आएगा इज, और यहां पर क्या आएगा इज। बात समझ में आ गई यहां पर क्यों आया, करेक्ट है यहां तक की बात, बहुत बढ़िया। मोबाइल को ले जाओ वहीं पे ही बनाते बनाते कर लो, हम भी ऐसे पढ़ा करते थे। वही सारी है ना भाई सभी के पास। चलो, many of, various of, several of, इन तीनों के बाद आने वाला जो नाउन या प्रोनाउन होता है वो भी प्लूरल होता है, और जो वर्ब होती है वो वर्ब भी कैसी होती है, प्लूरल होती है। वो वर्ब भी कैसी होती है बच्चे, प्लूरल होती है। सर एक बार रिपीट करो, कोई भी प्लूरल अमाउंट हो या कोई भी प्लूरल डिस्टेंस हो, जब वो सिंगल यूनिट में यूज करे तो फिर ध्यान रखना है कि वहां पर सिंगुलर वर्ब आएगी। 500 rupees is enough for me, 500 रुपए उसके लिए पर्याप्त है, तो फिर 500 रुपए पर्याप्त है तो इजी आएगा 500 रुपए का। अब यही क्वेश्चन अगर डिवाइड होता तो आर आता, जैसे ध्यान देना है यहां पर, देखना इधर five hundred, five hundred rupees has या हैव डिवाइडेड या डिस्ट्रीब्यूटेड कर सकता हूं मैं इसकी जगह, distributed on my birthday, on my birthday. अब यहां पर तो आप 500 रुपए को बांट रहे हो, जब 500 रुपए को आप बांट रहे हो ना तो इसका मतलब वो तो अलग-अलग हो रहे हैं, और जब एक जगह हो रहे हैं तो वो सिंगुलर है, वो बट रहे हैं तो वो प्लूरल है। तो यहां पर राइट आंसर मेरा क्या हो जाएगा, है हो जाएगा। ठीक है, अब यहां से देखिए, many of the players play या plays very well in the final match.
लो बेटा इन द फाइनल मैच बात आ गई समझ। दूसरी बात यहाँ पर देखें। Various various of the books has या have been stolen. Singular verb आएगी या प्लूरल वर्ब आएगी, बस इस चीज को ध्यान देना आप। Several of several of the bikes is या are sold here. आगे बात समझ। तो सभी के राइट आंसर देखिए, इसका तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्ले। इसका क्या हो जाएगा आपका? हैव. इसका क्या हो जाएगा आपका? आर. करेक्ट हो गया मामला, नो प्रॉब्लम। चलें अब आगे, बहुत बढ़िया। चले बच्चे, इसके बाद अब देखिए यहाँ तक कोई आपत्ति नहीं, आगे चलूं। मोस्ट ऑफ, सम ऑफ, अब यहाँ से देखना है। अरे सर एक बार जोश लाओ सबको, सब होश में नहीं है। दीपक शर्मा जी होश में ये ना, वही थोड़ा सा इसका माइक का मामला खराब चल रहा है, तभी शायद गड़बड़ी हो रही है, है ना। बाकी सब कुछ होश में ही है, फिर मुझे माइक ऐसे हाथ में लेना पड़ेगा। अब आ रही आवाज? सभी जग जाओ भाई, बिल्कुल अभी तक पूरी की पूरी क्लासेस बाकी है, सुबह छह बजे तक क्लास चलेगी, घबराना नहीं है अभी तक, जग जाए भाई साहब फटाफट फटाफट। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, राम राम जी, दारा सिंह जी, राम राम जी, जबरदस्त तरीके से फटाफट उठ जाओ अपने अपने बिस्तर से। अरे उठ गए उठ गए, जवानों की जैसे पढ़ो रे फौजियों, इधर देखो रे अब। चलो बेटा अब देखो यहाँ से एक बात और ध्यान देनी है, क्या बात ध्यान देनी है? मोस्ट ऑफ के बाद काउंटेबल भी आएगा, मोस्ट ऑफ के बाद काउंटेबल भी आता है और अनकाउंटेबल भी आता है। जब अनकाउंटेबल आता है तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब आती है, और जब अनकाउंटे काउंटेबल आता है तो काउंटेबल में प्लूरल आता है हमेशा ही, तो इसके साथ वर्ब भी कौन सी आती है? प्लूरल वर्ब आती है। कौन सी वर्ब आती है? प्लूरल वर्ब आती है। इसका एग्जाम्पल देकर बताएँ, आओ इधर एग्जाम्पल देखिए। Some of the milk was या वर डोनेटेड, लो भाई जल्दी बताओ क्या होगा। फिर यहाँ पे लिखा मैंने some of the players is या are good in the team, in the team. बहुत बढ़िया। इसके बाद फिर देखो most of the money is या have been donated. और फिर यहां से देखो most of the, most of the girls is या are from rural area, from rural area. ठीक है बेटा, कभी भी कोई समस्या है तो नंबर नोट कर ले आप, मैं बार-बार बता रहा हूं, कोई भी समस्या हो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये जीरो जीरो है बेटा ना, जीरो जीरो है ये, ढंग से ही लिख देता हूँ, तुम्हारा भरोसा नहीं है मुझे, नींदों में हो कहीं तुम। ये है नंबर। अब इनके आंसर सेंड करें जल्दी से, सभी के आंसर आने चाहिए और सभी के आंसर सही भी होने चाहिए। अगर किसी ने भी गलत आंसर दे दिया तो मामला गड़बड़ कर दूंगा। जल्दी बताए बेटा, जल्दी बताए, सभी के राइट आंसर होने चाहिए, हर कंडीशन में ही सही आंसर आने चाहिए। करेक्ट आंसर जल्दी बताए बेटा, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं। थोड़ा पानी पी लेते हैं सर हम, जल्दी से बताएं आप। चलो जल्दी करें। चलो जी चलो। तो यहां पर देखिए, यहां पर देखिए अब एक बार सभी के answers. Some of the milk, milk क्या है? अनकाउंटेबल। अनकाउंटेबल क्या होता है? जिसको गिन नहीं सकते, और जिसको गिन नहीं सकते हमेशा क्या माना जाता है? सिंगुलर माना जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा यहां से? राइट आंसर क्या होगा यहां से? वोज होगा।
सम ऑफ द प्लेयर्स लिखा हुआ आया है। इस बार यहाँ पर मिल्क आया है तो मिल्क के अनुसार आएगा मामला, यहाँ पर प्लेयर्स आया है तो प्लेयर्स के अनुसार आर आएगा। फिर यहाँ पर देखिए मोस्ट ऑफ द के साथ क्या है, मनी आया है, मोस्ट ऑफ के साथ मनी क्या है, अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल है तो आंसर क्या होगा बेटा, हेज आंसर होगा, हेव नहीं होगा। यहाँ पर देखो मोस्ट ऑफ द गर्ल्स लिखा हुआ आया है, मोस्ट ऑफ द गर्ल्स लिखा हुआ है तो गर्ल्स क्या है, प्लूरल है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, आर आंसर होगा। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, आर आंसर होगा। ठीक है, करेक्ट हो गया। इसी के साथ और देख लें, ऐसे ही और वर्ड बता देता हूं आपको। Plenty of, a lot of, lots of, ये भी सेम चीज है। इनके साथ काउंटेबल भी आता है और काउंटेबल भी आता है और अनकाउंटेबल भी आता है। अनकाउंटेबल होता है तो वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर वर्ब आती है, और काउंटेबल होता है तो वर्ब कैसी आती है, प्लूरल वर्ब आती है। कौन सी वर्ब आती है बेटा, प्लूरल वर्ब आती है। बात समझ में आ गई? देख लेते हैं इसका भी आंसर करके। प्लेंटी ऑफ द बॉयज या are making a noise in the class. ठीक है, इसी के साथ और देख लीजिए। अच्छा, होश में आ गए क्या सब? और इनको होश में रखूंगा। Plenty of the, plenty of the boys हो गया, plenty of the water is या are dirty, lots of time was या वर वेस्टेड। आप आंसर चेपे जाओ जल्दी जल्दी से, और कुछ मत छोड़ो, बस आंसर भेजो। फिर यहां पे लिखा मैंने lots of, lots of the bikes is या आर ब्लैक, सेम वैसे ही इसका बन जाता है। अब जल्दी से चेप दो, यहां पर क्या आएगा, फटाफट फटाफट बेटा जल्दी से, जितना जल्दी हो सके आंसर दे दीजिए सभी का ही। शाबाश, बहुत बढ़िया। हेलो विकास विश्नोई जी, नमस्कार जी, कैसे हैं आप? बढ़िया है, मजे में है, चंगा है। चलिए चलो बेटा, चलो जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ।
तो आंसर्स आ गए हैं लगभग सभी के। यहां पर बॉयज की बात हो रही है तो आर होगा, यहां पर वाटर की बात हो रही है तो इज होगा, यहां पर टाइम की बात हो रही है तो यहां पर वॉज होगा, और यहां पर बाइक्स की बात हो रही है तो आर होगा। यहां तक कोई आपत्ति है तो मुझे बताएं, और नहीं है तो फिर मैं आगे चलता हूं। यहां तक किसी भी कंडीशन में किसी को भी किसी भी तरह की आपत्ति है तो आप मुझे बेझिझक बता सकते हैं। ब्रेक में तो मैं दूंगा नहीं, मैं जानता हूं अच्छे तरीके से। एक बार ब्रेक दिया था पहले वाले जहां पढ़ाते थे वहां पर, तो भाई साहब कतई गायब, और मैं किसको पढ़ाऊं रे, तो बंद करो भाई। फिर डेढ़ सौ बच्चे टूटे थे उस टाइम, पाँच सौ साठ की वॉचिंग चली थी। दो बज के पंद्रह मिनट। जो पुराने स्टूडेंट है वो अच्छे से समझ रहे होंगे मैं कहाँ की बात कर रहा हूँ। चलो तो चलो, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर ये वाक्य वाला काम कंप्लीट हो गया भाई। अब यहाँ से देखो नथिंग बट की बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक चीज ध्यान रख लेना, एवरीवन, एनीवन, अच्छा, no one, somebody, nobody, everybody, anybody, someone हो गया, रह गया क्या यहाँ पे समवन। फिर यहां पर देखिए आगे, समथिंग, नथिंग, एवरीथिंग और एनीथिंग, और एनीथिंग, ठीक है। ये सब सिंगुलर है।
और इनके साथ वर्ब भी कैसी आती है? इनके साथ वर्ब भी सिंगुलर आती है। सर अक्की बार क्लास दिन में लेना, रात को नींद आती है, कभी नेट खत्म हो जाता है। बेटा ये मैराथन अपनी रात को ही लगती है, रात दिन में क्या है ना, मज़ा नहीं आता, गर्मी लगती है। अब यहाँ पर देखिए, somebody is या are calling me, somebody is या are calling me, nobody was या were present there, nobody was या are present there, something is या are going on here. अब बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से करेक्ट आंसर बता दें इन सभी के फिर। बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया दीपक शर्मा जी, इनको माइक से फिर इनको नींद आ जाती, बताए ना यार क्या करें, इनको जगाने के रहना भी मेरी ही तो जिम्मेदारी बनती है। बेटा टाइम हो गया अभी टू थ्री ग्यारह बज के चौबीस मिनट, जल्दी करते, थोड़ा सा और मैटर बचा है, पूरा कर देते हैं इस टॉपिक को, वरना फिर दूसरे दिन मेरी जान को आफत हो जाएगी, मुझे फिर क्लास लेनी पड़ जाएगी इसकी। मैं इस टॉपिक की क्लास नहीं लेना चाहता। बताओ तो सबसे पहली बात तो आंसर क्या आया इस, आंसर क्या आया वॉज, आंसर क्या आया इज। ठीक है, करेक्ट हुआ यहां तक का मामला, कोई आपत्ति किसी को? नो आपत्ति, डन डन डन, कोई टेंशन है ही नहीं। अरे निशा जी मेरी तबीयत खराब हो जाएगी बेटा, कल भी क्लास लेनी है, समझो बात को। ये टॉपिक कंप्लीट करेंगे अपन जो बस होने ही वाला है। Nothing but, nothing but trees is या आर हियर. बताओ क्या आएगा इन दोनों में से।
Nothing but trees has या have seen. अब बताओ क्या है, अब जल्दी से आंसर बता दो फटाफट फटाफट, क्योंकि ये लगभग मुझे लग रहा है सेकंड लास्ट टॉपिक आ चुका है अपना स्ट्रेटेजी के अनुसार। और आपको अगर कुछ याद आ रहा है तो जल्दी से आप भी बता दें कि अगर कोई टॉपिक बचा हुआ है और आपको लगता है कि सर वो चीज़ नहीं करवाए तो मैं वो चीज़ करवा देता हूँ। मेरे ख्याल से लगभग लगभग सारा मामला सेट हो चुका है, मुश्किल से कोई एक आध चीज़ बच रही होगी तो मैं आपको करवा दूंगा। पानी पी लेता हूँ थोड़ा, इसके बाद बिल्कुल मैं आपको वो कंटिन्यू करवा दूंगा, ठीक है। यहाँ से कोई नहीं आ रही क्या? आ जाएगी बच्चे, अभी आ जाएगी, बस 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 बच्चे आ जाओ, थोड़ी देर और, है ना, थोड़ी सी देर और। ये हो गया इसका राइट आंसर। इसमें तो क्या हो जाएगा इज, और इसमें क्या हो जाएगा हैज, क्योंकि यहाँ पर क्या रहा है नथिंग, यहाँ पर क्या रहा है नथिंग। अब यहाँ पर ऑल को देख लीजिए, ऑल के बाद काउंटेबल आए, ऑल के बाद अगर काउंटेबल आए तो कैसा आएगा, प्लूरल आएगा। और यहां से ऑल के बाद अगर अनकाउंटेबल आया, अनकाउंटेबल आया तो यहां पर क्या आएगा, अनकाउंटेबल में सिंगुलर आएगा। जैसे ऑल द स्टूडेंट्स इज या आर प्रेजेंट। अब बताओ इज या आर में से क्या आएगा? बात समझ में आई गई ना यहां तक की तो ठीक है। इसके बाद यहां पर देखो ऑल द मनी हैज या हैव All the money has या have been donated, इसमें क्या आएगा? दोनों ही कंडीशन में सेम चीज है, ऑन ऑल आया है, ऑल आया है, लेकिन डिपेंड कर रहा है कि ऑल के बाद क्या है, इस बात का ध्यान रखना। डिपेंड करता है कि ऑल के बाद पे क्या है। तो ऑल के बाद यहाँ पर तो स्टूडेंट्स आया है तो यहाँ पर तो आर आंसर होगा, और यहाँ पर मनी आया है तो यहाँ पर हेज आंसर होगा। सर सारी फैमिली सोगी, बस बच्चे अपने भी, अपना भी एक आध टॉपिक बच रहा है। मोबाइल खा गया अपना, एक बार टाइम देख लेते हैं। टाइम से क्या अपना एक आध टॉपिक बचा है छोड़ देंगे अपन, ऐसा कोई ठेकेदारी नहीं है, है ना। चलो अब यहाँ से बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। अब एक देख लो यहाँ पर, एक देखो रिलेटिव प्रोनाउन, यहाँ से देख लेना, ये शायद लास्ट है अपना रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में जो वर्ब आती है ना, वो रिलेटिव प्रोनाउन के पहले जो यहाँ पर वर्ड होता है उसके अनुसार आती है। तो ये वर्ब इसके अनुसार आएगी। जैसे it is I who is calling you, calling you, you gave the books which is या which are interesting, boring करो। चलो जी अब बताए राइट आंसर क्या होगा। एम, एम ये क्या लिखे हो यार? एम का मतलब क्या होता है भाई? मोबाइल दीजिए। एम हो गया क्या इतना जल्दी? ओ my God, M answer आएगो, बिल्कुल सही। अब देखिए यहाँ पर यह है रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन के पहले जो वर्ब आती है रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में वर्ड होता है उसके अनुसार आती है। तो आई के साथ ही जा ही नहीं सकता, एम आएगा। और सेकंड वाले में बताओ, यहाँ पर विच आया है, विच से पहले क्या आया? बुक्स आया है। तो विच से पहले अगर बुक्स आया है तो विच के बाद क्या आएगा बच्चे? आर आएगा। ठीक है, कोई आपत्ति है ही नहीं, डन डन डन, नो प्रॉब्लम यहाँ तक की। इसके बाद देखो The smell of these flowers is या are sweet. The smell of these flowers is या are sweet. The cost of these things is या are much. The sale of tickets started. चिपकाए जाओ आंसर। चलिए अब जल्दी से आंसर दे दे आप, जो भी आपके मन में आए वो आंसर दे दीजिए। He and I support या सपोर्ट्स मी, ठीक है, इसका भी आंसर दे दीजिए आप। आप बताएँ क्या आंसर होगा इनका। माया शेखावत जी वापस जाकर वापस आगे दिखते हैं बहुत दिनों बाद, खाना पीना खा के आगे कोई कोई तो। प्लूरल, ओके ले जी भाई, बताइए यहां से राइट आंसर क्या होगा। सपोर्ट, सपोर्ट्स, सपोर्ट, सपोर्ट्स, बहुत बढ़िया बात है। चलो जी चलो, तो यहाँ से बात फ्लावर्स की नहीं चल रही, यहाँ बात फ्लावर्स की नहीं है, यहाँ बात स्मेल की है। इसके अकॉर्डिंग क्या आएगा? इज आएगा, आर नहीं आएगा, क्योंकि सब्जेक्ट आपका ये है, क्योंकि ये आपकी प्रेपोजिशन है, या फिर ये समझे कि ये है ही नहीं, सब्जेक्ट आपका ये रहा। यहाँ पर सब्जेक्ट आपका ये है इसलिए इज आंसर आएगा, आर नहीं आएगा। यहाँ सब्जेक्ट आपका सेल है इसलिए इज आंसर आएगा, आर नहीं आएगा। ही एंड सी दोनों एंड से जुड़े हुए हैं तो प्लूरल है यहाँ पर, और यहाँ का आंसर क्या होगा बेटा? सपोर्ट आंसर होगा। No girl and no boy answer क्या होगा इसका? वोज आंसर होगा। क्या आंसर होगा? वोज आंसर होगा। तो बात समझ में आ गई होगी, यहाँ तक की बात सभी के समझ में आ गया होगा जहाँ तक है, नो प्रॉब्लम। और बेटा आपका ये Subject verb Agreement भी समाप्त हुआ। Subject verb Agreement भी क्या हुआ आपका? समाप्त हुआ। छोटी मोटी अगर कोई चीज़ बचती है तो कोई टेंशन नहीं, हम देख लेंगे, ठीक है। जब हम इसे सेपरेट तरीके से भी जब कभी डील करेंगे जब देख लेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। और इसी के साथ इस बात को ध्यान दें, मैं RAVI ACHARYA आज आपके सामने यहाँ पर ग्यारह बज के लगभग छत्तीस मिनट के ऊपर, जी बिल्कुल, ये अनाउंसमेंट करता है कि अच्छे तरीके से आपकी भरपूर सहायता करी जाएगी इस चैनल के थ्रू, एडुपथ के थ्रू, जो एक विश्वास का नाम है। और मैं कोशिश करता हूँ कि आप सभी इसको ऐसा ही प्यार दें, इतना ही प्यार दें, ताकि ये और ज़्यादा आगे बढ़े। इस बात को ध्यान दें कि बेटा आपके बिना ये कुछ नहीं है, आपके बिना मैं भी कुछ नहीं हूँ। तो इस बात को सभी स्टूडेंट्स Teacher को बनाते हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि आप सभी मन लगाकर और दिल लगाकर मेरे इस छोटे से परिवार को आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि ये परिवार मेरा और आपका, हमारा ये परिवार है और अपने परिवार को आगे बढ़ाने का काम अपना ही है। तो एडुपथ आपके लिए हमेशा तैयार रहेगा। मैं RAVI ACHARYA आज इस जागरण क्लास का समापन करता हूं, जिसके अंदर मैंने Subject verb Agreement को करवाया है। ऐसे ही जागरण क्लासेस हर सब्जेक्ट की आएगी, अलग-अलग सब्जेक्ट की आएगी, जैसे ENGLISH की, कभी हिंदी की, कभी ज्योग्राफी की, कभी आपकी पॉलिटी की, कभी आपकी मैथ्स की, कभी आपकी किस की। बिल्कुल ना घबराए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आज अपने 200 नहीं हुए, कोई टेंशन नहीं है, धीरे धीरे होगा। सत्य को, सत्य को दबाया जा सकता है, सत्य को मिटाया नहीं जा सकता। ये चैनल मेरा खुद का है, मेरा अपना है, आप लोगों का है, पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स का है। इसलिए बेटा बहुत किया दूसरों के लिए काम, लेकिन एट लास्ट कुछ नहीं, वापस जीरो पे आकर गिरे। तो छोड़ दिया आप दूसरों के यहाँ काम करना ही। साल भर, डेढ़ साल, दो साल काम करते हैं, हज़ार की वॉचिंग, पाँच सौ की वॉचिंग, छह सौ की, सात, सात सौ की वॉचिंग चलाते हैं, हज़ारों में व्यूज़ आते हैं और लास्ट में बाईपास सर्जरी हो जाती है, वापस जीरो पे धकेल दिया जाता है। तो नहीं है भाई, अब ऐसा काम नहीं है।
अब खुद का करेंगे चाहे कैसा ही करें, वक्त लगेगा पर एक दिन इसको ही उठाएंगे, ताकि फ़ख्र से कह सके कि ये काम हमने किया है। आज हम काम करके आगे दूसरी जगह, पर वहाँ कुछ है ही नहीं, वो काम भी हमारा नहीं रहा आजकल। वो बच्चे तक यहाँ पर ये नहीं कहा जा सकता कि वो बच्चे तक यहाँ आए तो उनको कैसे न कैसे पहुँचाया जाए, नहीं। तो बेटा यही कोशिश करूँगा कि मेरे बिछड़े हुए जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो मुझे खोज रहे हैं पुराने चैनल्स पे, उनको कुछ पता नहीं है कि कहाँ है क्या है, आप सभी बताएं। Ravi Acharya sir Edupath Acharya classes पे पढ़ाते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं रवि कुमार आचार्य आप सभी के सामने आज के इस जागरण क्लास की समापन की घोषणा करता हूं और ये वादा करता हूं कि ENGLISH के अंदर आप लोगों को अच्छे से अच्छा कंटेंट वो भी बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाने की मेरी जिम्मेदारी होगी। आपका सपोर्ट बस बना रहे। तो फिर मिलूंगा सेम टाइम और सेम जगह। दैट्स ऑल फॉर टुडे। जी बिल्कुल, दैट्स ऑल फॉर टुडे। और यहां से हर सब्जेक्ट की जागरण क्लास होगी, आपको पता लग जाएगा बेटा। ऐसा ही प्यार दे आप, हर एक Teacher आपके लिए मेहनत करेगा बेटा, क्योंकि एक भी Teacher सैलरी वाला नहीं है यहाँ पर। हर Teacher केवल खुद के लिए काम कर रहा है, बच्चों के लिए काम कर रहा है। सैलरी वाला Teacher सैलरी के लिए काम करता है, यहाँ कोई सैलरी नहीं मिलती किसी की भी। यहाँ केवल एक ही सैलरी है, बच्चों का प्यार, बच्चों को पढ़ाओ जितना पढ़ा सको, इसके अलावा और कुछ नहीं है। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। खाना खाते जाके ना, आज के लिए बस इतना ही। That's all for today. Thanks for watching. Bye bye guys, take care, thank you.